हाय एवरीवन, इस बकवास से इंट्रो के लिए माफी मांगना चाहता हूं। बाय the way, इस वीडियो को भी दिखाने के पीछे मेरा एक कारण है, एक रीजन है कि भाई साहब डांस कर पा रहे हैं, अपने हाथ अपने पैर को हिला पा रहे हैं। This is all due to animal tissue. Yes yes, आज के इस वीडियो में हम Animal Tissues के बारे में पढ़ेंगे, हम सभी तरीके के Animal Tissues को पढ़ेंगे और भाई साहब किस Tissue की वजह से डांस कर पा रहे हैं ये भी आपको हम बताएंगे। तो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम। मुझे पता है आप लोगों ने काफी इंतजार किया है इस वीडियो का। So hello everyone, this is your host and mentor Prem Pandey, welcoming you to another exciting video of Educational Hix. केम छो मेरी जान, मस्त मजामा, let's get started. हाय, क्या तुम स्मार्ट हो? आज के इस एरा में ना हर कोई अपने आप को स्मार्ट समझता है, लेकिन होता नहीं है। स्मार्ट वही होता है जो अपने प्रेजेंट के साथ साथ ना अपने फ्यूचर की भी प्लानिंग कर सके। जी हाँ, और इसी वजह से हम अपने फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए ना अलग-अलग इंश्योरेंसेस लेते हैं। हम अपना कार इंश्योरेंस लेते हैं, हेल्थ इंश्योरेंस लेते हैं, टर्म इंश्योरेंस लेते हैं, ताकि हमारे प्रेजेंट के साथ हमारा फ्यूचर भी सिक्योर हो सके। कई बार ये इंश्योरेंसेस हमें उतना प्रॉफिट नहीं दे पाते हैं जितना हमें चाहिए। इसके पीछे का कारण क्या है कि हमें नॉलेज ही नहीं होती इंश्योरेंसेस के बारे में। तो भाई हर बार की तरह इस बार भी मैं आपके लिए इंश्योरेंस और Taxation का कोर्स बिल्कुल फ्री कराने वाला हूं। इसके लिए आपको करना क्या है, ये वीडियो जो आप देख रहे हो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंश्योरेंस एंड Taxation करके एक लिंक मिल जाएगी। लिंक पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा वेब पेज ओपन होकर आ जाने वाला है। अब आपके सामने ये जो वेब पेज ओपन है, आप एक बार पढ़ लो। ये कोर्स आपको लगभग एक हजार रुपए का मिलता है अगर आप मेरे चैनल के अलावा लेते हो तो, ठीक है। अब देखो इसमें आपको 47 वीडियोस मिल जाएंगे, 5 स्टडी मटेरियल्स मिल जाएंगे और ये पूरा कोर्स आपको मैं फ्री में दिलाने वाला हूं, जो आपको सिखाएगा कि भाई इंश्योरेंस से मैक्सिमम प्रॉफिट कैसे लें और Taxation क्या होता है। इसके लिए आपको एनरोल नाउ पर क्लिक करना है, रजिस्टर पर क्लिक करना है, फिर कंटिन्यू विद गूगल कर लो, सबसे आसान है। जैसे मैं हमेशा गूगल से ही साइन अप करता हूं, तो आप कंटिन्यू विद गूगल करो। आप जैसे ही कंटिन्यू विद गूगल पर टच करोगे ना, आपके फोन में जितनी जीमेल आईडी है वो ओपन होकर आ जाएगी। आप जिस भी जीमेल आईडी से रजिस्टर करना चाहते हो उसको टच करो। जैसे ही टच करते हो ना, आपसे कुछ जरूरी डिटेल मांगता है, जैसे नाम, नंबर, कौन से स्टेट से हो आप। मैं एक बार रजिस्टर कर चुका हूं तो मेरे से तो नहीं मांगेगा। फिर से आपको एनरोल नाउ पर क्लिक करना है, आप डायरेक्ट पेमेंट वाले ऑप्शन पर आ जाओगे। पेमेंट वाले ऑप्शन में आप देख रहे हो 999 का कोर्स है, बस आपको Coupon Code वाले सेक्शन में आना है और IAT100, मैं Coupon Code बगल में दे दे रहा हूं, IAT100 अप्लाई करना है। जैसे ही अप्लाई करते हो ना, आपका ये पूरा कोर्स आप नीचे देख पा रहे हो, ये पूरा कोर्स आपका जीरो रुपए का हो जाता है। आपको इसके लिए बिल्कुल पे नहीं करना है। जैसे ही जीरो रुपए का कोर्स होता है, आप स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक कर सकते हो। आप जैसे ही स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करते हो आपका परचेस कंप्लीट हो जाता है और 3-4 सेकंड बाद पूरी 47 वीडियोस का प्लेलिस्ट आपके सामने ओपन होकर जाता है। Enjoy your course for free of cost, so go for it.
Coming straight to the first topic of this video, और इस वीडियो की शुरुआत होती है Animal Tissues के बारे में। और मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर का जो फिनिशिंग एंड है ना वो इसी वीडियो में है। जी हाँ, हम सभी तरीके के Animal Tissues को पढ़ेंगे और इस चैप्टर को खत्म भी करेंगे हम इसी वीडियो में। अगर आपने फर्स्ट पार्ट इस चैप्टर का नहीं देखा है ना, जाकर देखो, बहुत जरूरी है यार। उस पार्ट में हमने सभी तरीके के प्लांट Tissues के बारे में आपको पढ़ाया है, ठीक है, देख लिया। अब बात करते हैं इस वीडियो की टॉपिक नंबर 6.3, Animal Tissues क्या होते हैं और कितनी तरीके के होते हैं वो हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। चलो शुरुआत होती है इस चैप्टर की, इस वीडियो की, कि भाई साहब when we breathe we actually feel the movement of our chest. जब कभी भी हम सांस लेते हैं तो आपने देखा होगा कि आपका चेस्ट मूव करता है। आप सांस अंदर लो, आपका चेस्ट फूल जाता है। आप सांस को छोड़ोगे, आपका चेस्ट क्या हो जाता है, वापस उसी पोजीशन में आ जाता है। आप सभी ने ऐसा फील किया है, बिल्कुल फील किया होगा। अच्छा, कभी सोचा है कि हमारे चेस्ट मूव क्यों करते हैं? सांस अंदर लेते हैं, हमारे चेस्ट मूव क्यों करते हैं, क्यों? Why, why, what is the reason behind this? Reason क्या है? रीजन ये है कि भाई हमारे चेस्ट के मूवमेंट के लिए ना हमारी बॉडी में स्पेशल सेल्स पाए जाते हैं जिनको हम मसल सेल्स कहते हैं। जी हाँ, मसल सेल्स का काम क्या होता है? मसल सेल्स का काम होता है कंट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन का। कंट्रैक्शन का मतलब खिंचना, रिलैक्सेशन का मतलब वापस उसी पोजीशन में आना। आप सांस लो, दैट इज कॉन्ट्रैक्शन, आप सांस छोड़ रहे हो, दैट इज रिलैक्सेशन, ठीक है। तो भाई हमारी बॉडी में जो भी मूवमेंट होता है, हम चलते हैं, फिरते हैं, किसी को मारते हैं, कूदते हैं, जंप करते हैं, that is all due to muscle cells, ठीक है। मसल सेल्स क्या करते हैं? मसल सेल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और रिलैक्स करते हैं, जिसके रिजल्ट में, जिसके परिणाम स्वरूप हम अपनी बॉडी को मूव कर सकते हैं। समझ में आया? आप ये जो फिगर देख पा रहे हो, ये जो फिगर है ये हमारे मसल सेल्स का है, स्मूथ मसल सेल्स आप देख पा रहे हो, ठीक है। इन मसल सेल्स का काम क्या होता है? ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और रिलैक्स करते हैं। कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स का मतलब समझ में आता है कि नहीं? आप मुट्ठी बंद करो, इसको हम कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं। आप मुट्ठी छोड़ दो, दैट इज रिलैक्सेशन। ऐसे ही तो हमारा चेस्ट करता है ना, बिल्कुल सही। अच्छा, बोल रहा है कि भाई during breathing we inhale oxygen. जब कभी भी हम सांस लेते हैं तो हम ऑक्सीजन को अंदर लेते हैं। क्या तुमने कभी सोचा ये ऑक्सीजन जाता कहां है? मैं बताता हूं, ये ऑक्सीजन एब्जॉर्ब हो जाता है। कहां पर एब्जॉर्ब हो जाता है? हमारे लंग्स, हमारे फेफड़ों में। हमारा जो चेस्ट है ना, चेस्ट के अंदर क्या है? दो दो लंग्स हैं, ठीक है। तो ये जो ऑक्सीजन हम एनवायरमेंट से लेते हैं, ये लंग्स इन ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेता है और एब्जॉर्ब करने के बाद बॉडी के अलग-अलग सेल्स तक ये ट्रांसपोर्ट कर देता है। बॉडी के अलग-अलग सेल्स तक इस ऑक्सीजन को पहुंचा दिया जाता है। और पहुंचाने का काम कौन करता है? हमारा ब्लड। जी हाँ, ब्लड क्या है? ब्लड एक समझ लो बाइक है।
इस बाइक पर बैठकर जितने भी ऑक्सीजन होते हैं, जितने भी फूड मटेरियल्स होते हैं, वो बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक पहुँचते हैं, ठीक है। अच्छा, तुमने कभी सोचा है कि जो हमारी बॉडी के सेल्स होते हैं इनको ऑक्सीजन क्यों चाहिए? कभी सोचा है? आ, इस क्वेश्चन का आंसर तुम्हें कैसे मिलेगा? तुमने माइटोकॉन्ड्रिया का फंक्शन तो पढ़ा होगा। माइटोकॉन्ड्रिया को हम क्या कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को हम पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। कहते हैं कि नहीं? क्यों कहते हैं? क्योंकि भाई माइटोकॉन्ड्रिया क्या करता है? ऑक्सीजन लेता है और एनर्जी को जनरेट करता है, अलग-अलग सेल्स तक एनर्जी पहुँचाने का काम करता है। यस, बिल्कुल सही। हमारे सेल्स को ऑक्सीजन क्यों चाहिए? ताकि वो एनर्जी जनरेट कर पाए, ताकि वो सेल्स जो भी काम करते हैं उन काम को करने के लिए एनर्जी चाहिए ना, वो एनर्जी कौन देगा? ये ऑक्सीजन ही देगा। समझ गए? Blood flows and carries various substances from one part of the body to the other. अब ये जो ब्लड है हमारा, जो हमारा खून होता है, ये खून हमेशा बहता रहता है, हमारी बॉडी में चलता रहता है, चलता रहता है, और ये ऑक्सीजन के साथ-साथ और भी बहुत सारे जो फूड मटेरियल्स हैं वो सेल के अलग-अलग हिस्सों तक पहुंचाता है। मैं एग्जाम्पल आपको बताता हूं। ये जो ब्लड है हमारा, ये ऑक्सीजन और फूड हमारे बॉडी के सभी सेल्स तक पहुँचाने का काम करता है। और इसके अलावा हमारी बॉडी में जो कोई भी वेस्ट है, जो कोई भी फालतू चीज है जिसको बाहर निकालना है, ब्लड क्या करता है? इस फालतू चीज को भी बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स से कलेक्ट करता है और उसके बाद उन्हें लीवर और किडनी तक पहुंचाता है। फिर लीवर और किडनी क्या करते हैं? इनको बाहर निकाल देते हैं। आ, ये तो आपको पता है, यूरिन के थ्रू और एक्सक्रीशन के थ्रू, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। Blood and muscles are both examples of the tissues found in our body. जो ब्लड है, खून है हमारा, हमारा जो मसल्स है, ये दोनों Tissues के एग्जाम्पल है। ये हमारे शरीर में पाए जाने वाले बहुत ही इंपॉर्टेंट Tissues हैं, ठीक है। समझ में आया? On the basis of the functions they perform, we can think of different types of animal tissues. भाई हमारे बॉडी में ना अलग-अलग काम होते हैं, मतलब बहुत सारे काम होते हैं हमारे बॉडी में, और इन्हीं काम को करने के लिए हमारे बॉडी में अलग-अलग तरीके के Tissues बनाए गए हैं। कितने तरीके के Tissues? चार तरीके के। पहला epithelial tissues, दूसरा connective tissue, तीसरा muscular tissue और चौथा हो गया हमारा nervous tissue. इन्हीं चार तरीके के Tissues हमारी बॉडी में सभी तरीके के काम करते हैं, ठीक है। और इन्हीं चार टाइप्स ऑफ Tissues के बारे में हम इन वीडियोस में पढ़ने वाले हैं। ये जो हमारा ब्लड है ये एक तरीके का connective tissue है, ये देखो connective tissue. जो हमारा मसल है ये एक तरीके का muscular tissue है। ये जो हमारे नर्व्स होते हैं वो एक तरीके का nervous tissue होता है। हमारा जो स्किन है ये एक तरीके का epithelial tissue होता है। तो भाई चार तरीके के Tissues हैं। अब हम एक एक करके इन्हीं Tissues के बारे में पढ़ेंगे। Is it clear now? बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। So our first type of tissue is epithelial tissue. हमारा जो स्किन होता है, हमारा जो इंसान का चमड़ा होता है that is of epithelial tissue. ये हमारे epithelial tissues से ही मिलके बनते हैं, ठीक है। देखो यहां पर साफ साफ लिखा है कि the covering और protective tissues in the animal body are epithelial tissues. Epithelial tissues कहां कहां पाए जाते हैं? हमारी बॉडी में जो कवरिंग होता है, आपने देखा होगा हमारी बॉडी किस चीज से कवर है, भाई स्किन से कवर है। हमारा जो स्किन है ये हमारी पूरी बॉडी को कवर करता है। तो बस जो चीज बॉडी को कवर करने का काम करे, समझ जाओ वहां पर epithelial tissue है, ठीक है। Epithelial covers most organs and cavities within the body. ये जो epithelial tissue है ये हमारे शरीर को क्या करता है, कवर करने का काम करता है। हमारे शरीर के अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं और जितनी भी कैविटीज हैं, कैविटीज का मतलब पता है आपको, हमारी बॉडी में तीन तरीके की कैविटीज होती हैं, मतलब खाली जगह। एक तो होता है हमारा चेस्ट, चेस्ट के अंदर भी खाली जगह है जिसको हम थोरोइक कैविटी कहते हैं। क्या कहते हैं? Thoracic cavity, thoracic cavity. हमारा जो पेट है इसको हम एब्डोमिनल कैविटी कहते हैं। क्या कहते हैं? एब्डोमिनल कैविटी, ठीक है। और पेट के नीचे जो कमर के नीचे वाला हिस्सा है उसको हम पेल्विक कैविटी कहते हैं। क्या कहते हैं? Pelvic cavity. तो ये तो आपको जानना जरूरी नहीं है, मैंने ऐसे ही बता दिया। भाई ये जो epithelial tissue होता है ना, ये हमारी बॉडी के अलग अलग ऑर्गन्स और अलग अलग खाली स्थानों को कवर करता है, ढकता है, ठीक है। एपिथेलियल का और भी काम होता है, जैसे ये अलग अलग ऑर्गन्स को अलग करता है। जैसे हमारे बॉडी में बहुत सारे ऑर्गन्स है ना यार, पेट अलग है, चेस्ट अलग है, हमारा जो पेल्विक रीजन है, हमारे जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो सब अलग है। तो इनको अलग करने का काम कौन करता है? यही epithelial tissue काम करता है, ठीक है। जैसे हमारे घर में अलग अलग कमरे होते हैं ना, कमरों को अलग करने के लिए दीवार लगाते हैं हम, बिल्कुल ऐसे ही हमारी बॉडी में जो अलग अलग बॉडी सिस्टम्स हैं, हमारी बॉडी में जो अलग अलग ऑर्गन्स हैं, बॉडी सिस्टम का मतलब पता है ना, nervous system, skeletal system, muscular system, कितने सारे सिस्टम है हमारी बॉडी में। इन सिस्टम्स को भी अलग करने के लिए ये हमारे epithelial tissue काम में आते हैं, ठीक है। epithelial tissue क्या करता है? बैरियर बनकर दो बॉडी सिस्टम्स के बीच में खड़ा हो जाता है और इन बॉडी सिस्टम्स को अलग अलग करने में मदद करता है, ठीक है। The skin, the lining of the mouth, the lining of the blood vessels, lung alveoli and kidney tubules all are made of epithelial tissues. अगर आपसे पूछा जाए कि भाई हमारी बॉडी में कौन कौन सी चीज epithelial tissues से मिलकर बनी है, तो आप क्या क्या बताओगे? आप बोलोगे कि भैया सबसे पहले तो जो हमारी स्किन है, जो हमारा आउटर स्किन होता है, वही हमारा epithelial tissues से मिलकर बना है। उसके बाद हमारा जो लाइनिंग ऑफ द माउथ, आप अगर अपने मुंह के अंदर उंगली डालोगे, आपका ये जो चिक्स वाला, जो आपका गाल है, चिक्स है ना, चिक्स के अंदर वाला जो हिस्सा होता है ना, उसी को हम लाइनिंग ऑफ माउथ कहते हैं, ठीक है। तो जो लाइनिंग ऑफ माउथ है ये भी हमारे epithelial tissues से मिलकर बना है। ब्लड वेसल्स मतलब खून, ब्लड को कैरी करने वाली जो पाइप होती है ना, वो भी हमारी किससे बनी होती है?
epithelial tissues से बनी होती है, ठीक है। लाइनिंग ऑफ ब्लड वेसल का मतलब क्या है पता है? लाइनिंग का मतलब क्या होता है ये मैं आपको बता दूं। लाइनिंग का मतलब होता है किसी चीज को कवर करना, ठीक है। तो जो छोटी छोटी पाइप होती है खून को ले जाने वाली, वो पाइप का जो अंदर वाला हिस्सा होता है, चलो मैं तुमको फिगर दिखा देता हूं। आप ये फिगर देख पा रहे हो, आप फिगर में एक अंदर सबसे अंदर वाली जो कवरिंग देख रहे हो, बस उसी को हम ब्लड वेसल की लाइनिंग कहते हैं। वो किससे मिलकर बनी है? वो epithelial tissues से मिलकर बनी है, ठीक है। लंग एल्वियोली, आप लंग एल्वियोली बगल में देख पा रहे हो, ये पूरा लंग एल्वियोली epithelial tissues से मिलकर बना है, ठीक है। आपने देखा होगा लंग के अंदर ये छोटा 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 हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं ना, उन्हीं को हम लंग एल्वियोली कहते हैं। ये भी हमारा epithelial tissues से मिलकर बनता है। किडनी ट्यूब्यूल्स, किडनी ट्यूब्यूल्स क्या होते हैं? हमारा जो ब्लड होता है ना, वो वेस्ट चीजों को किडनी तक पहुंचा देता है, ठीक है, और फिर किडनी उसको बाहर कर देता है। कुछ ऐसी भी चीजें होती हैं जो ब्लड न चाहते हुए भी किडनी में भेज देता है। अब किडनी क्या करता है? उसको फिल्टर करता है, ठीक है, फिल्टर करके वापस ब्लड में भेजता है। अगर कोई ऐसी चीज है जो हमारी बॉडी को चाहिए, जो हमारी बॉडी को जरूरी है, लेकिन फिर भी ब्लड ने उसको फिल्टर कर दिया है, तो ये किडनी ट्यूब्यूल्स क्या करते हैं, वापस उन जरूरी न्यूट्रिएंट्स को ब्लड में भेजते हैं, ठीक है। तो इनको हम किडनी ट्यूब्यूल्स कहते हैं। किडनी ट्यूब्यूल्स भी हमारे epithelial tissues से ही मिलकर बनते हैं। ये सभी चीजें epithelial tissues से ही मिलकर बने हुए हैं, ठीक है, समझ में आया। अब देखो आगे पढ़ते हैं कि भाई जो epithelial tissues होते हैं वो काफी टाइटली पैक्ड होते हैं, मतलब इनके सेल्स के बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं होता। ये एक कॉन्टिन्यूअस सीट की तरह होते हैं। आप स्किन को ही देख लो, स्किन क्या है हमारा, कंटिन्यूअस है ना भाई, हमारा सर से लेकर पैर तक एक ही स्किन है, ये कंटिन्यूअस है, है कि नहीं है? ये कंटिन्यूअस क्यों है? क्योंकि भाई जो हमारे epithelial tissues के सेल्स होते हैं वो टाइटली पैक्ड होते हैं, मतलब इन सेल्स के बीच में बिल्कुल भी जगह नहीं होती, और यही कारण है कि ये जो Tissues होते हैं ये कंटिन्यूअस होते हैं, ठीक है, लगातार होते हैं। They have only a small amount of cementing material between them and almost no intercellular spaces. यहां पर देखो वही बात कह रहा है, क्या कह रहा है जो मैंने आपको बताया, कह रहा है कि भाई जो epithelial tissues के सेल्स होते हैं ना, उनके बीच में कोई सीमेंटिंग मटेरियल नहीं यूज होता। सीमेंटिंग मटेरियल का मतलब जैसे हम दो ईंटों को चिपकाने के लिए सीमेंट का यूज करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही epithelial tissues में दो सेल्स को चिपकाने के लिए ऐसा कोई मटेरियल यूज नहीं होता है, और ना तो epithelial tissues के सेल्स के बीच में जगह होती है। मतलब आप ऐसे कह सकते हो कि भाई जो epithelial tissues के सेल्स होते हैं ना, वो बिल्कुल एकदम एकदम पास पास में होते हैं, इतना पास पास में होते हैं ना कि इनको इनको सीमेंटिंग मटेरियल की जरूरत नहीं होती। सीमेंटिंग मटेरियल मतलब इन सेल्स को चिपकाने के लिए इन्हें किसी चीज की जरूरत नहीं होती। ये सेल्स बहुत ज्यादा पास में होते हैं और पास में होने की वजह से ही ये कंटिन्यूअस सीट बना देते हैं, जैसे हमारा स्किन हो गया, ठीक है। अच्छा, obviously anything entering or leaving the body must cross at least one layer of epithelium. कह रहा है कि भाई जब हमारा पूरा शरीर एपिथेलियम Tissues से ही ढका हुआ है, चाहे तुम शरीर के बाहर की बात कर लो, जो हमारा स्किन है वो एक तरीके का एपिथेलियम है, हमारी पूरी बॉडी स्किन से ही ढकी हुई है। तुम शरीर के अंदर की बात कर लो, हमारे अंदर जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं वो सभी एपिथेलियम Tissues से ही ढके हुए हैं। तो भाई जब सारी चीजें एपिथेलियम Tissues से ढकी हुई है तो किसी भी चीज को अगर शरीर के अंदर आना हुआ या शरीर के बाहर जाना हुआ तो वो एपिथेलियम Tissues से ही होकर आएगा जाएगा, है कि नहीं है। और यही कारण है, as a result the permeability of the cells of various epithelia play an important role in regulating the exchange of material between the body and the external environment and between the different parts of the body. कह रहा है कि भाई जब किसी भी चीज को अंदर बाहर करना हुआ तो वो एपिथेलियम Tissues से होकर ही अंदर बाहर करेगा। और यही कारण है कि जो एपिथेलियम Tissues होते हैं वो परमिएबल होते हैं, मतलब वो केवल कुछ चीजों को ही अंदर बाहर जाने की परमिशन देते हैं, ठीक है। और इसी वजह से ये जो एपिथेलियम Tissues होते हैं वो परमिएबल होते हैं, और यही कारण है कि एपिथेलियम Tissues से होकर कुछ मटेरियल्स बॉडी के अंदर से बॉडी के बाहर यानी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में जा सकते हैं, या बॉडी के अंदर जितने अलग-अलग बॉडी पार्ट्स हैं एक बॉडी पार्ट से दूसरे बॉडी पार्ट्स में भी मटेरियल डालने के लिए एपिथेलियम Tissues से ही होकर गुजरना पड़ता है, ठीक है। Regardless of the type, all epithelium is usually separated from the underlying tissue. क्या कह रहा है? कह रहा है कि भाई चाहे किसी भी तरीके का एपिथेलियम Tissue हो, एपिथेलियम Tissue तीन तरीके के होते हैं, स्क्वैमस, क्यूबॉइडल और कॉलुमिनर। चाहे किसी भी तरीके का हमारा, अ, ये एपिथेलियम Tissue हो, वो अलग होता है। ये देखो पिंक वाला जो दिख रहा है ये हमारा एपिथेलियम है, ये जो पिंक वाला दिख रहा है ये एपिथेलियम है, और ये जो पिंक वाला पार्ट है आप देख पा रहे हो ये सीधा सीधा अलग है नीचे वाले फाइब्रस बेसमेंट से। ये जो बेसमेंट दिख रहा है, ये जो निचला हिस्सा दिख रहा है आपको, ये एक्स्ट्रा सेलुलर होता है। एक्स्ट्रा सेलुलर का मतलब आप देखो यहां पर लिखा गया है, साफ-साफ लिखा गया है कि भाई जितने तरीके के, जितने भी तरीके के एपिथेलियम Tissues होते हैं वो नीचे दबे हुए जो बेसमेंट होता है उससे अलग होते हैं, वो हम साफ-साफ देख सकते हैं। आप देख पा रहे हो, ये देख रहे हो बेसमेंट से ये जो हमारा एपिथेलियम Tissue है ये अलग है, ये हमें साफ-साफ पता चल रहा है, है कि नहीं है? बस वही आपको बताना चाह रहा है, ठीक है। डिफरेंट एपिथेलिया मतलब एपिथेलियम Tissues अलग-अलग टाइप के होते हैं, जैसा मैंने आपको दिखाया तीन तरीके के होते हैं। तो भाई जितने भी डिफरेंट एपिथेलियम Tissues होते हैं ना, उनका अलग-अलग स्ट्रक्चर होता है और उनका स्ट्रक्चर उनके फंक्शन से कोरिलेट होता है। मतलब, अ, अलग-अलग एपिथेलियम Tissues अलग-अलग शेप्स और साइजेस के क्यों होते हैं? क्योंकि उनका काम ही उसी तरीके का होता है। अब हम उनके काम को भी देखेंगे, शेप्स को भी देखेंगे, ठीक है। मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूं। In the cells lining blood vessels और लंग एल्वियोली। अब देखो ब्लड वेसल्स और लंग एल्वियोली ये क्या होते हैं? ये एक तरीके के पाइप होते हैं। ब्लड वेसल का मतलब क्या होता है? जो ब्लड को कैरी करने वाली पाइप होती है उसको हम ब्लड वेसल्स कहते हैं। लंग एल्वियोली का मतलब क्या होता है? लंग्स में सांस लेने के लिए और सांस को छोड़ने के लिए जो गैस को ट्रांसपोर्ट करने के लिए पाइप होती है उसको हम लंग एल्वियोली कहते हैं। तो भाई जो ब्लड के पाइप्स होते हैं, जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ने वाली पाइप होती है, ये सब जो पाइप होती है ना, ये भी एपिथेलियम Tissues ही हैं। और इनका स्ट्रक्चर कैसा होता है ये देखो, where transportation of substances occurs through a selectively, selectively what? Selectively permeable surface, there is a simple flat kind of epithelium. मतलब जैसे मैंने बताया कि भाई अलग-अलग एपिथेलियम जो होते हैं ना, वो अलग-अलग स्ट्रक्चर्स के क्यों होते हैं? क्योंकि वो अपने काम के अनुसार उनका स्ट्रक्चर होता है। जैसे एक एग्जांपल देख लो, जो ब्लड होता है इसका काम क्या होता है? ब्लड का काम होता है फ्लो करना, किसी चीज पर बहना, ठीक है। लंग एल्वियोली, लंग एल्वियोली भी वो पाइप होती है जो गैसेस को बाहर अंदर करने में मदद करती है, ये भी फ्लो करवाने में मदद करती है, ठीक है। तो इसलिए ब्लड वेसल्स और लंग एल्वियोली जिस भी एपिथेलियम Tissues से मिलकर बनते हैं वो एपिथेलियम Tissue कुछ ऐसा दिखता है। आप देख रहे हो एकदम फ्लैट है, एकदम चिकना है। ये चिकना नहीं होता तो क्या ब्लड फ्लो कर पाता? नहीं कर पाता। तो इस तरीके के एपिथेलियम Tissues को हम सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम कहते हैं। क्या कहते हैं? Simple squamous epithelium. ये कहां कहां पाया जाता है? ये हमारे ब्लड वेसल्स में पाया जाता है, जो ब्लड की पाइप होती है, जो ब्लड को कैरी करने वाली पाइप होती है, और जो लंग एल्वियोली होती है वहां, इन दोनों जगह पर हमारा ये स्क्वैमस एपिथेलियम पाया जाता है, ठीक है। Simple squamous epithelium cells are extremely thin. बता रहा है कि भाई ये स्क्वैमस एपिथेलियम कैसे होते हैं, इनके जो सेल्स होते हैं ये काफी पतले होते हैं और फ्लैट होते हैं, मतलब एकदम चिपक के होते हैं। आप देख पा रहे हो ये एकदम, अ, बहुत ही ज्यादा पतले हैं, ये देखो कितने पतले होते हैं और एकदम चिपक के हैं। ये देख रहे हो आप, पूरे चिपके हुए हैं। ये नीचे वाले बेसमेंट से चिपके हुए हैं। तो वही कह रहा है कि भाई जो सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम सेल्स होते हैं वो काफी पतले होते हैं, काफी फ्लैट होते हैं और काफी मुलायम भी होते हैं। डेलिकेट लाइनिंग, डेलिकेट लाइनिंग का मतलब ये जिस भी चीज को कवर करते हैं, एपिथेलियम Tissue मतलब कवर करते हैं, किसी भी चीज को कवर करने के ही काम में आएंगे। तो जहां पर सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम यूज होता है, समझ जाओ वो बहुत ही ज्यादा मुलायम चीज है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ओएसोफागस। ओएसोफागस क्या होता है? जो आपके मुंह से खाने को पेट में ले जाने वाली पाइप होती है उसको हम ओएसोफागस कहते हैं। ये जो पाइप होती है काफी मुलायम होती है, क्यों? क्योंकि ये स्क्वैमस एपिथेलियम से मिलकर बना है। मैं एक और एग्जांपल देता हूं, जो लाइनिंग ऑफ माउथ होता है, आप अपने गाल के अंदर वाला जो हिस्सा होता है, आप अपने मुंह से अपने चिक्स को, अंदर वाले चिक्स को टच करो, आप देखोगे काफी मुलायम लेयर है। ये भी हमारा स्क्वैमस एपिथेलियम से मिलकर बनता है। ठीक है, अब आगे देखते हैं, the skin which protects the body is also made of squamous epithelium. जो हमारी स्किन होती है, जो हमारा बाहर का जो चमड़ा होता है, जो हमारे शरीर में स्किन लगी हुई है, ये स्किन भी हमारा स्क्वैमस एपिथेलियम ही होता है, लेकिन सिंपल स्क्वैमस नहीं होता। स्क्वैमस एपिथेलियम दो तरीके के होते हैं, एक होता है सिंपल और दूसरा होता है हमारा स्ट्रेटिफाइड। ठीक है, सिंपल और स्ट्रेटिफाइड। सिंपल कहां कहां यूज होता है मैंने बता दिया, ओएसोफागस में, मतलब जो खाने को पेट में ले, जा, ले जाने वाली पाइप होती है उसमें हमारा सिंपल स्क्वैमस यूज होता है। जो हमारे लाइनिंग ऑफ माउथ है, मतलब जो हमारे चिक्स, गाल का अंदर वाला हिस्सा है, वहां भी सिंपल स्क्वैमस यूज होता है। अब आगे दूसरे तरीके का देखते हैं कि जो हमारा स्किन है, जो हमारा बाहर का स्किन है, वो भी हमारा एक तरीके का स्क्वैमस एपिथेलियम है, लेकिन एक अलग तरीके का स्क्वैमस एपिथेलियम है। किस तरीके का? देखो स्किन एपिथेलियल सेल्स जो होते हैं ना, वो बहुत सारे लेयर्स में पाए जाते हैं ताकि जो हमारे स्किन्स हैं वो खराब ना हो, वो फट ना जाए, और इसी वजह से since they are arranged in a pattern of layers, the epithelium is called stratified squamous epithelium. कह रहा है कि भाई एक तरीके का तो जो स्क्वैमस होता है वो होता है सिंपल स्क्वैमस, और एक तरीके का होता है स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस। अब स्ट्रेटिफाइड का मतलब क्या होता है? स्ट्रेटिफाइड का मतलब ही होता है इन लेयर्स। जो चीज बहुत सारे लेयर्स में हो उसको हम स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस कहते हैं। तो जो हमारी स्किन होती है ना, वो बहुत सारे लेयर्स में बनी होती है। मैं आपको दिखा देता हूं, ये देख रहे हो आप, ये वाला जो स्क्वैमस देख रहे हो ये स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस है। आप देख रहे हो कितने सारे सेल्स के लेयर है इसमें, कितने सारे सेल्स के लेयर है। वापस आते हैं, ये देखो कितने सारे, देखो एक लेयर यहाँ है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, कितने सारे लेयर्स ऑफ सेल्स हैं। तो इस तरीके के स्क्वैमस एपिथेलियम को हम क्या कहते हैं? हम इस तरीके के स्क्वैमस एपिथेलियम को स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम कहते हैं। और ये कहां पाया जाता है? ये हमारे स्किन में पाया जाता है। ये ऐसा क्यों होता है, ये लेयर्स में क्यों पाया जाता है? ताकि हमारी जो स्किन है ये फट ना जाए, ये खराब ना हो जाए। तो आप स्क्वैमस एपिथेलियम बहुत अच्छे से समझ चुके होंगे। अब आगे चलते हैं। कह रहा है कि जहां पर चीजें एब्जॉर्ब होती हैं और जहां से चीजें निकलती हैं वो कौन सी जगह है? वो इंटेस्टाइन है। अब इंटेस्टाइन में चीजें एब्जॉर्ब होती हैं और चीजें निकलती हैं किस वजह से? लंबे एपिथेलियल सेल्स हमारे इस इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, ठीक है। Tall epithelial cells are present in कहां पर? इंटेस्टाइन में, ठीक है। हमने देखा स्किन में कौन सा होता है? स्क्वैमस एपिथेलियम। अब हम इंटेस्टाइन में देख रहे हैं, इंटेस्टाइन में कौन सा एपिथेलियम पाया जाता है? टॉल एपिथेलियम सेल्स। जो इंटेस्टाइन में एपिथेलियम सेल्स होते हैं वो काफी लंबे लंबे होते हैं। इनका एक अलग नाम देते हैं हम, इन्हें हम कॉलोमिनर एपिथेलियम कहते हैं। कॉलोमिनर का मतलब क्या होता है? लंबे लंबे, एकदम पिलर की तरह। आपको मैं दिखा देता हूं, ये देख रहे हो, ये है हमारा कॉलोमिनर एपिथेलियम। आप इसका शेप देखो, काफी लंबे लंबे हैं कि नहीं? ये देखो कितने लंबे लंबे, एकदम खंभे की तरह हैं। और ये खंभे की तरह क्यों होते हैं? ये देखो यहां पर लिखा भी है, facilitates movement across the epithelium barrier. ये इतने लंबे लंबे क्यों होते हैं? ताकि ये जो epithelial tissues है ना, इनके थ्रू कोई भी चीज क्रॉस हो जाए, इनके थ्रू कोई भी चीज बाहर चली जाए, इनके थ्रू कोई भी चीज अंदर आ जाए, ठीक है। अब आगे देखो पढ़ते हैं, इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। अभी तक तो हमने जो बात करी वो हमने बात करी कॉलोमिनर एपिथेलियम सेल्स की, ठीक है। ये हमने अभी तक बात करी सिंपल कॉलोमिनर की। जैसे अभी हमने स्क्वैमस की बात की थी ना, ऊपर देखो, ऊपर हमने दो तरीके के स्क्वैमस एपिथेलियम पढ़े, एक सिंपल और दूसरा स्ट्रेटिफाइड। वैसे ही हम अब कॉलोमिनर एपिथेलियम पढ़ेंगे, वो भी दो तरीके के, एक होता है सिंपल जो कि कहां पाया जाता है? इंटेस्टाइन में, ठीक है। और दूसरा कौन सा होता है, ये देखो, इन द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, मतलब जो हमारा सांस लेने वाली नली है, जो हमारी सांस लेने वाली पाइप है, वहां पर भी आपको कॉलोमिनर एपिथेलियम मिलेगा। और वहां पर जो रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट होता है, जो हमारा सांस लेने वाला, आप फिगर देखो, जो जो सांस लेने वाली पाइप होती है ना, वहां पर आपको एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगा जिसको हम सीलिया कहते हैं। सीलिया दिख रहा है कहां पर है? ये देख रहे हो, एक एकदम अजीब तरीके की बाल की तरह से स्ट्रक्चर है, इसी को हम सीलिया कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? इसको हम सीलिया कहते हैं, ठीक है। ये जो सीलिया होता है ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, ये एपिथेलियल सेल्स के बाहर निकला हुआ एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है। इसका काम क्या होता है? These cilia can move and their movement pushes the mucus forward to clear it. अब जो हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है, जो हमारा सांस लेने वाला पाइप होता है, अगर उसमें कोई चीज फंस जाती है तो वहां पर उस फंसे हुई चीज को निकालने के लिए सीलिया प्रेजेंट होता है। सीलिया क्या है? आप देख रहे हो रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट के एकदम नीचे एकदम छोटे छोटे हेयर्स की तरीके से एक अजीब सी चीज प्रेजेंट है, उसी को हम सीलिया कहते हैं। ये सीलिया क्या काम करता है? These cilia can move and their movement pushes the mucus forward. ये जो सीलिया होता है ये मूव करता है, जैसे हमारे जो बाल होते हैं वो मूव करते हैं ना, जब हवा चलता है तो हमारे बाल मूव करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही ये सीलिया भी मूव करता है। सीलिया मूव करता है तो हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में जो भी चीज फंसी हुई होती है, चाहे वो म्यूकस हो, म्यूकस का मतलब मैंने आपको बताया जब आपको खांसी आती है, जब आपके गले में खराश हो जाती है तो अंदर क्या होता है, अंदर म्यूकस होता है, ठीक है। अब इसी म्यूकस को साफ करने के लिए ये सीलिया प्रेजेंट होता है। कहां प्रेजेंट होता है? एपिथेलियल सेल्स में, ठीक है। और इस तरीके के एपिथेलियल सेल्स जिसमें सीलिया प्रेजेंट हो, इसको हम सीलिएटेड कॉलुमिनर एपिथेलियम कहते हैं, ठीक है। समझ में आया ये वाला पैराग्राफ? समझ में आया? इस पैराग्राफ में बस इतना था कि भाई हमारे पास एक और तरीके के एपिथेलियम, अ, Tissues प्रेजेंट है जिसको हम कॉलुमिनर एपिथेलियम कहते हैं। कॉलुमिनर एपिथेलियम कहां कहां पाया जाता है? एक तो इंटेस्टाइन में, ठीक है। इंटेस्टाइन में क्यों पाया जाता है? क्योंकि इंटेस्टाइन में चीजें एब्जॉर्ब होती हैं और सिक्रेट होती हैं। इंटेस्टाइन में ये पाया जाता है जिसकी वजह से भाई आराम से चीजें अंदर, आराम से चीजें बाहर हो सकती हैं, ठीक है। और मैंने और भी बताया कि भाई ये जो कॉलोमिनर होता है ये एक जगह और पाया जाता है, कहां पर? रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में, जो हमारी सांस लेने वाली नली होती है वहां पर इसमें सीलिया भी प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से जो सीलिया होता है वो हमारे सांस लेने वाली पाइप में अगर कोई भी चीज फंस गई है तो उसको बाहर निकालने का काम करता है। ऐसे एपिथेलियम सेल्स को हम सीलिएटेड कॉलमिनर एपिथेलियम कहते हैं, ठीक है। तो ये सब हमने पढ़ लिया। अब आगे चलते हैं एक तीसरे टाइप का एपिथेलियम Tissue जिसको हम क्यूबॉइडल एपिथेलियम कहते हैं। क्यूबॉइडल एपिथेलियम क्यों कहते हैं? क्योंकि देखो इसका शेप ही है क्यूबॉइड की तरह, ठीक है। ये देख रहे हो क्यूबॉइड की तरह है। ये देखो क्यूबॉइडल शेप आपको तो पता ही होगा ना, जो आपकी लूडो की डाइस होती है वो क्यूबॉइड शेप में होती है। तो ये भी देखो कुछ क्यूबॉइड शेप में है, क्यूबॉइड, ठीक है। क्यूबॉइड कैसा होता है? क्यूबॉइड कुछ ऐसा होता है, तो देख रहे हो आप जो मैं फिगर बना रहा हूँ, दिस इज कॉल्ड क्यूबॉइड, ठीक है। तो भाई एक और तरीके का एपिथेलियम होता है जिसको हम क्यूबॉइडल एपिथेलियम कहते हैं। ये क्यूब शेप्ड का होता है इसलिए इसको हम क्यूबॉइडल एपिथेलियम कहते हैं। ये कहां पाया जाता है? Lining of kidney tubules. Kidney tubules क्या होता है? अब देखो यार क्या होता है ना कि हमारा जो ब्लड होता है ना वो जो वेस्ट चीजें हैं वो किडनी में डाल देता है। कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो ब्लड गलती से किडनी में डाल देता है लेकिन हमारी बॉडी को जरूरत होती है, तो किडनी ट्यूब्यूल्स क्या करता है, उन चीजों को वापस ब्लड में डालता है, ठीक है। तो ये जो किडनी की ये जो ट्यूबुल्स हैं जो जरूरी चीजों को वापस ब्लड में डालता है, इसकी जो कवरिंग है, इसका जो कवर है अंदर वाला, वो क्यूबॉइडल एपिथेलियम से मिलकर बना होता है। और कौन सी चीज होती है? जो सलाइवरी ग्लैंड होता है। सलाइवरी ग्लैंड आपने देखा है? ये देखो मैं आपको बगल में फिगर दिखा दे रहा हूं। आपके कान के पास ये सलाइवरी ग्लैंड होता है और आपके मुंह तक आता है। ये जो पतली सी पाइप आप देख पा रहे हो कान के और मुंह के बीच में, इसी को हम सलाइवरी ग्लैंड कहते हैं, ठीक है। ये जो सलाइवरी ग्लैंड होता है, ये जो पतली सी पाइप होती है, ये भी हमारा क्यूबॉइडल एपिथेलियम से ही मिलकर बना होता है। और यहां पर क्यूबॉइडल एपिथेलियम क्या काम करता है? किडनी ट्यूबुल्स और सलाइवरी ग्लैंड में क्यूबॉइडल एपिथेलियम क्या काम करता है? ये मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करता है, मतलब इन पाइप्स को मजबूती प्रदान करता है, ठीक है। Epithelial cells often acquire additional specialization as gland cells. कभी-कभी ये जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं ना, ये क्या करते हैं, ये अलग तरीके का ग्लैंड बना लेते हैं, एक अलग तरीके का ऑर्गन बना लेते हैं और फिर उसी ऑर्गन से अलग-अलग चीजों को सिक्रेट करते हैं, अलग-अलग चीजों को बाहर निकालते हैं, ठीक है। चलो एक फिगर मैं आपको दिखा रहा हूं। कभी-कभी क्या होता है कि a portion of the epithelial tissue fold inward. कभी-कभी क्या होता है, आप देख रहे हो ये जो एपिथेलियम Tissue आपको दिख रहा है ये अंदर की तरफ मुड़ गया है, ये देखो अंदर की तरफ मुड़ गया है ना। तो कभी-कभी ये epithelial tissues जो होते हैं ये अंदर की तरफ मुड़ जाते हैं और एक मल्टी सेलुलर ग्लैंड बना लेते हैं। मल्टी सेलुलर ग्लैंड मतलब, ग्लैंड का मतलब ऑर्गन होता है, ठीक है। एक अलग तरीके का अंग बना लेते हैं और इसी मल्टी सेलुलर ग्लैंड को हम ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहते हैं। ग्लैंडुलर एपिथेलियम किसे कहते हैं? आपकी डेफिनेशन यहां से लेकर यहां तक है कि कभी-कभी क्या होता है ना कि epithelial tissue अंदर की तरफ मुड़ जाते हैं, जिसकी वजह से वो एक तरीके का मल्टी सेलुलर ग्लैंड बन जाता है और इसी मल्टी सेलुलर ग्लैंड को हम ग्लैंडुलर एपिथेलियम कहते हैं, ठीक है। समझ में आया? बहुत ही सिंपल सी चीज थी, ग्लैंडुलर एपिथेलियम किसे कहते हैं। Moving to the next point of this particular video, और इसमें हम पढ़ेंगे कि भाई साहब connective tissue किसे कहते हैं। ये Animal Tissues का दूसरा टाइप है connective tissue. इसका नाम कनेक्टिव क्यों है? क्योंकि ये कनेक्शन करवाता है। किन चीजों का कनेक्शन करवाता है? ये जो connective tissues है ना, ये दूसरे टिश्यूज को कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। सेकेंड थिंग क्या करता है, ये किसी एक Tissue को किसी ऑर्गन से कनेक्ट करने का काम करता है। और क्या करता है ये, किसी एक ऑर्गन को किसी दूसरे ऑर्गन से अगर कनेक्ट कराना हुआ तो यही connective tissue ही काम में आता है, ठीक है। Blood is a type of a connective tissue. अब ब्लड जो है ना वो हमारा एक connective tissue का एग्जांपल है। ब्लड connective tissue क्यों कहलाता है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो यहां पर क्वेश्चन पूछ रहा है कि why would it be called a connective tissue. हम ब्लड को एक connective tissue क्यों कहते हैं? सिंपल सी बात है कि भाई जो चीज कनेक्ट करती है उसी को तो connective tissue कहते हैं ना। तो ब्लड किन चीजों को कनेक्ट करती है? आपका सर फूटे या आपका पैर टूटे, ब्लड ही निकलना है, है कि नहीं है? ब्लड ही तो निकलता है ना। इसका मतलब ये है कि भाई ब्लड हमारी बॉडी के अलग-अलग ऑर्गन्स को क्या करता है, कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। भाई आपका जो ब्लड है वो फूड मटेरियल्स, ऑक्सीजन अलग-अलग हिस्सों तक पहुंचाता है, वेस्ट मटेरियल को उठाकर किडनी तक पहुंचाता है, मतलब सभी बॉडी पार्ट्स तक ये ब्लड जो है वो पहुंच चुका होता है। इसी वजह से हम ब्लड को एक connective tissue कहते हैं, ठीक है। चलो आगे लिखते हैं कि भाई now let us look at this type of tissue in some more detail. अब हम connective tissue के बारे में थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे कि connective tissue के सेल्स कैसे होते हैं, ठीक है, उनके बीच में क्या होता है, जगह होती है नहीं होती है, ये सब पढ़ेंगे हम। देखो सीधा सीधा लिखा है कि भाई the cells of connective tissue Are loosely spaced and embedded in a intercellular matrix. मतलब जो connective tissue के सेल्स होते हैं ना, वो क्या होते हैं, ये सेल्स काफी दूर दूर होते हैं, एक सेल यहाँ तो एक सेल यहाँ पर, काफी दूरी होती है इन सेल्स के बीच में, और embedded in a intercellular matrix. अब ये इंटरसेलुलर मैट्रिक्स क्या है पहले ये समझ लो। ये क्या होता है, ये एक नॉन लिविंग मटेरियल होता है, ये एक नॉन लिविंग मटेरियल है। इसका काम क्या होता है, ये भाई हमारे सेल्स के बीच में जो खाली जगह है ना, इन खाली जगह को भरने का काम करता है कौन, मैट्रिक्स। ठीक है, चलो तो आगे लिख रहा है कि भाई जो connective tissue के सेल्स होते हैं उनके बीच में काफी जगह होती है, और ये जो सेल्स होते हैं ये चिपके हुए होते हैं किससे, इंटरसेलुलर मैट्रिक्स से। मतलब connective tissue का एक सेल यहां पर है, एक सेल यहां पर है, और ये दोनों सेल इंटरसेलुलर मैट्रिक्स से चिपके हुए हैं, कनेक्ट होते हैं। ठीक है, ये बीच में ये जो चीज है जो सेल्स के बीच में पाया जाता है, इसको हम मैट्रिक्स का नाम देते हैं। क्या कहते हैं, मैट्रिक्स। ठीक है, सिंपल सी चीज है, मैट्रिक्स किसे कहते हैं, जो सेल्स के बीच के गैप को भरे, बस वही मैट्रिक्स कहलाता है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं भाई कि द मैट्रिक्स में भी जेली लाइक, फ्लूइड, डेंस और रिजिड। जो ये मैट्रिक्स होता है ये किसी भी स्ट्रक्चर का हो सकता है, ये चिपचिपा हो सकता है जेली की तरह, ठीक है, ये लिक्विड की तरह फ्लूइड हो सकता है, कहीं भी फ्लो कर सकता है, ये काफी घना डेंस भी हो सकता है, जैसे हनी होता है ना, हनी काफी डेंस लिक्विड है, तो मैट्रिक्स डेंस भी हो सकता है, और कभी-कभी जो मैट्रिक्स होता है वो काफी हार्ड, काफी रिजिड भी हो सकता है, काफी सख्त भी हो सकता है। ठीक है, the nature of matrix differs in concordance with the function of the particular connective tissue. वही कह रहा है कि भाई कोई भी मैट्रिक्स जेली होगा, फ्लूइड होगा, डेंस होगा या रिजिड होगा, ये किस चीज पर डिपेंड करता है, किस तरीके का connective tissue है। जैसे ब्लड है तो भाई लिक्विड मैट्रिक्स होगा, बोन है तो हमारा हार्ड एंड रिजिड मैट्रिक्स होगा। बोन आपको पता है, बोन भी एक तरीके का connective tissue है। ठीक है, बोन के अंदर किस तरीके का मैट्रिक्स पाया जाता है, काफी हार्ड, काफी सख्त मैट्रिक्स पाया जाता है। ब्लड के अंदर कैसा मैट्रिक्स पाया जाता है, एकदम लिक्विड की तरह जो कहीं भी फ्लो कर जाए। ठीक है, चलो तो ये सारी चीजें तो हमने पढ़ ली। यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी करनी है। एक्टिविटी क्या, आपके लिए सजेशन है कि भाई आप ना ब्लड को क्या करो, किसी एक स्लाइड में, स्लाइड तो पता है ना, वो ग्लास वाली जो केमिस्ट्री और बायो लैब में पाई जाती है, वही स्लाइड। ठीक है, कह रहा है कि ब्लड हमारा एक तरीके का, ब्लड को आपको लेना है और किसी स्लाइड पर डाल देना है, और उसके बाद आपको माइक्रोस्कोप के अंदर रखकर ब्लड को देखना है और आपको ये पता लगाना है कि भाई ब्लड के अंदर कितने अलग-अलग तरीके के सेल्स पाए जाते हैं। ठीक है, तो आपको ये करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको डायरेक्ट दिखाई देता हूं क्या माइक्रोस्कोप स्लाइड वाइड ढूंढोगे तुम। ठीक है, ये देखो, ये देखो, ये हमारे ब्लड के अंदर पाए जाने वाले अलग-अलग तरीके के सेल्स हैं। ये देखो, neutrophil, eosinophil, basophil, lymphocyte, monocyte, platelets, ये अलग-अलग तरीके के सेल्स हमारे ब्लड में पाए जाते हैं। इनका नाम याद रखना, अगर आपसे पूछे जाए कि भाई how many types of cells found in a blood, तो क्या बोलोगे, there are 6 types of Cells found in a blood that are what? Neutrophil, eosinophil, basophil, lymphocyte, monocyte, platelets. ठीक है, समझ में आया? ओके, अब हम आगे बढ़ेंगे इसी वीडियो में कि भाई ब्लड के बारे में कुछ बताया गया है कि blood has a fluid matrix. मैंने आपको पहले भी बता के रखा है कि भाई ब्लड के अंदर किस तरीके का मैट्रिक्स पाया जाता है, एकदम लिक्विड की तरह जो हमारी बॉडी में कहीं भी फ्लो कर जाए। ठीक है, तो blood has a liquid matrix called plasma. ठीक है, ब्लड के मैट्रिक्स को हमने एक नाम दिया है, क्या कहते हैं हम इसको? हम इसको प्लाज्मा कहते हैं। ये आपके वन मार्कर क्वेश्चन में आ सकता है कि भाई what is the name of the matrix found in a blood, क्या नाम है उसका? प्लाज्मा नाम है। अब प्लाज्मा नाम आपने सुना होगा, कोरोना काल में काफी फेमस था प्लाज्मा। अगर किसी को कोरोना हो गया, फिर वो बंदा ठीक हो गया ना, तो उस बंदे का प्लाज्मा अगर हम किसी इन्फेक्टेड पर्सन में डाल देते हैं तो वो इंसान भी सही हो जाता है। ठीक है, तो प्लाज्मा कितना इंपॉर्टेंट है ये आपको इसी कोरोना वाले केस से पता चल गया होगा। ठीक है, तो ब्लड के मैट्रिक्स जिसको हम प्लाज्मा कहते हैं, इसके अंदर तीन अलग-अलग तरीके के सेल्स मौजूद होते हैं। जो होता है हमारा रेड ब्लड सेल, नाम सुना होगा आपने, व्हाइट ब्लड सेल, और तीसरा होता है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स का भी नाम आपने सुना होगा। आजकल डेंगू काफी फैल रहा है, तो भाई जिसको डेंगू हो गया समझ लो उसके प्लेटलेट्स क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। ठीक है, तो ब्लड का जो मैट्रिक्स है जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं, उसके अंदर तीन अलग-अलग तरीके के सेल्स पाए जाते हैं, red blood cell, white blood cell और तीसरा होता है हमारा प्लेटलेट्स। ठीक है, the plasma contains protein, salt and hormone. ये जो ब्लड का मैट्रिक्स होता है जिसको हम प्लाज्मा कहते हैं, ये प्लाज्मा किन चीजों से मिलकर बना है? प्रोटीन से, सॉल्ट से, हार्मोन्स से। ठीक है, blood flows and transport gases, digested food, hormones and waste materials to different parts of the body. Blood का काम क्या होता है? ब्लड अलग-अलग गैसेस जैसे ऑक्सीजन को और कार्बन डाइऑक्साइड को बॉडी के अलग-अलग हिस्से तक पहुंचाता है। जिसको जिस चीज की जरूरत है ब्लड क्या करता है, वहां पर उस चीज को पहुंचा देता है। जैसे हमारे लंग्स को क्या करता है, हमारे लंग्स में ऑक्सीजन चाहिए, हमारे लंग्स से ऑक्सीजन निकाल कर अलग-अलग सेल्स तक ऑक्सीजन पहुंचाने का काम किसका होता है? इसी ब्लड का होता है। हमारा जो खाना होता है, जो हम खाना खा लेते हैं, जब हमारे स्टमक से डाइजेस्ट हो जाता है फूड, तो उस फूड से जो एनर्जी मिलती है ना, ब्लड उसको भी कैरी करता है, एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाता है। अलग-अलग हार्मोन्स को कैरी करता है ब्लड, वेस्ट मटेरियल्स को, जैसे हमारे स्टमक के अंदर हमने खाना खाया, अब कुछ खाना ऐसा भी होता है जो वेस्ट होता है, अब इसको ब्लड ही किडनी तक पहुंचाता है ताकि किडनी इसको बाहर निकाल सके। तो ब्लड काफी महत्वपूर्ण है और इसी वजह से इसको connective tissue भी कहते हैं हम। क्यों कहते हैं? क्योंकि ब्लड हमारा अलग-अलग चीजें, मतलब एकदम समझ लो क्या है, शक्तिमान है, बहुत सारा काम करता है, हमारे बॉडी के अलग-अलग ऑर्गन्स का ध्यान रखता है, उनको कनेक्ट करता है। ठीक है, समझ में आया? चलो अब हम आगे बात करते हैं बोन की, कि bone is another example of a connective tissue. जी हाँ, बोन हमारा एक दूसरा एग्जाम्पल है connective tissue का। It forms the framework that supports the body. जो हमारा बोन होता है वो क्या करता है, वो हमारे पूरे शरीर का फ्रेमवर्क यानी ढांचा बनाने में मदद करता है और यही फ्रेमवर्क हमारी बॉडी को सपोर्ट करने में मदद करती है। हमारी बॉडी, आज हम बैठे हैं, क्यों बैठे हैं? बोन की वजह से। हम खड़े हो पाते हैं, क्यों खड़े हो पाते हैं? बोन की वजह से। बोन हमारा क्या करता है? हमारी बॉडी को सपोर्ट करने का काम करता है, ठीक है। It also anchors the muscles and supports the main organs of the body. ये जो बोन होता है ये क्या करता है? ये मसल्स को भी सपोर्ट करता है। मसल्स जो होते हैं ना वो बोन से चिपक जाते हैं, ठीक है, और फिर बोन से चिपक कर ही मसल्स अलग-अलग काम करते हैं। तो ये जो बोन होता है ये मसल्स को भी सपोर्ट करता है। इसके अलावा हमारी बॉडी के जो अलग-अलग मेन ऑर्गन्स होते हैं इसको भी सपोर्ट करने का काम किसका होता है? बोन का ही होता है। हमारा जो चेस्ट है, चेस्ट हमारा जो दिल है, वो दिल क्यों है? क्योंकि भाई बोन ने उस दिल को पकड़ के रखा है। हमारा ब्रेन, हमारा दिमाग, हमारा दिमाग हमारे खोपड़ी में क्यों होता है? क्योंकि बोन ने उसको पकड़ के रखा है, ठीक है। तो बोन क्या करता है? सपोर्ट करने का काम करता है। ये मजबूत होता है ना बोन, तो ये अलग-अलग ऑर्गन्स को सपोर्ट करता है, मसल्स को सपोर्ट करता है। समझ में आया? अब यहां से लेकर यहां तक तो भाई बोन के एडवांटेजेस बताए गए थे। अब आगे देखो क्या लिखा है, it is a strong and non flexible tissue. ये जो बोन होता है ये काफी मजबूत और नॉन फ्लेक्सिबल Tissue होता है। नॉन फ्लेक्सिबल मतलब खिंच नहीं सकते तुम, बोन को खींच नहीं सकते हो, रबड़ के जैसे बोन खिंचता नहीं है, ये फ्लेक्सिबल नहीं होता। अगर तुम बोन को खींचोगे तो बोन टूट जाएगा, प्लास्टर लगवाना पड़ेगा फिर, ठीक है। ये देखो ब्रैकेट में एक क्वेश्चन पूछ रहा है कि भाई जो बोन हमारा इतना मजबूत होता है, नॉन फ्लेक्सिबल होता है, इसके पीछे का क्या कारण है, इससे बोन क्या काम करता है, बोन इतना मजबूत क्यों होता है? भाई इसलिए क्योंकि बोन हमारे बॉडी को फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है। हमारे इतनी सुंदर सा चेहरा बनाने में बोन का सबसे बड़ा हाथ है। क्यों? क्योंकि बोन एक ढांचा तैयार करता है, ठीक है। जैसे आप ऐसे समझो कि दुर्गा जी का, आप अभी देखो दुर्गा जी का सीजन चल रहा है, दुर्गा जी की मूर्ति बनाने के लिए ना अंदर लकड़ी लगाई जाती है, तो लकड़ी क्या काम करता है? वही फ्रेमवर्क का काम करता है। ऐसे ही हमारी बॉडी में बोन क्या काम करता है? फ्रेमवर्क का काम करता है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं कि bone cells are embedded in a hard matrix that is composed of calcium and phosphorus compounds. अब देखो जो ब्लड का मैट्रिक्स था वो किस चीज से मिलकर बना था? प्रोटीन से, सॉल्ट से, हार्मोन्स से। और बोन का जो मैट्रिक्स है वो दो चीजों से मिलकर बनता है, कैल्शियम और फास्फोरस से। याद रहेगा, ब्लड का जो मैट्रिक्स है वो प्रोटीन, सॉल्ट और हार्मोन से मिलकर बनता है, और जो बोन का मैट्रिक्स है वो कैल्शियम और फास्फोरस से मिलकर बनता है, ठीक है। मैंने बताया था ना, जो ये देखो यहाँ पर सीधा सीधा लिखा गया है कि भाई जो बोन के मैट्रिक्स होते हैं वो लिक्विड होते हैं, सॉरी जो ब्लड के मैट्रिक्स होते हैं वो लिक्विड होते हैं, वहीं पर जो बोन के मैट्रिक्स होते हैं काफी हार्ड होते हैं, ठीक है। तो बोन के बारे में भी हमने यहाँ पर पढ़ लिया। Two bones can be connected to each other by another type of connective tissue called the ligament. अब हम एक और तरीके के connective tissue के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है लिगामेंट। लिगामेंट का काम क्या होता है? लिगामेंट का काम होता है कि भाई ये एक बोन को किसी दूसरे बोन से जोड़ने का काम करता है, इन दोनों को पकड़ के रखता है। अब कभी आपका एक्सीडेंट हो जाए और आपकी हड्डी खिसक जाए, आपकी हड्डी डिसलोकेट हो जाए, आपका बोन अपनी जगह से हट जाए, तो इसके पीछे का कारण क्या है? इसके पीछे का कारण यह है कि हमारा लिगामेंट ब्रेक हो गया है, हमारा लिगामेंट टूट गया है, ठीक है, समझ में आया। अब आपके शरीर में कहीं भी आपकी जो हड्डी है वो अपनी जगह से कहीं और खिसक जाए या डिसलोकेट हो जाए तो समझ जाना आपका लिगामेंट टूट गया है। अब ये जो लिगामेंट Tissue है ये काफी इलास्टिक होते हैं, मतलब ये काफी तन सकते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं और ये काफी मजबूत भी होते हैं। It has considerable strength, मतलब ठीक ठाक मजबूत होते हैं ये, ठीक है। Ligament contain a very little matrix, जैसे हमारे ब्लड में, बोन में मैट्रिक्स पाया जाता है, बिल्कुल वैसे ही लिगामेंट के अंदर भी मैट्रिक्स पाया जाता है। और लिगामेंट का जो मैट्रिक्स होता है वो कुछ रिजिड टाइप का होता है, थोड़ा सा हार्ड टाइप का मैट्रिक्स होता है, ठीक है। और एक चीज है कि भाई लिगामेंट के अंदर बहुत कम मैट्रिक्स पाया जाता है। एक और तरीके के connective tissue के बारे में बात करते हैं जिसका नाम है टेंडन्स। अब देखो लिगामेंट क्या करता है, किसी एक बोन को किसी दूसरे बोन से कनेक्ट करने का काम करता है, और वहीं पर टेंडन जो होता है किसी एक बोन को किसी मसल्स से कनेक्ट करने का काम करता है। किससे कनेक्ट करता है? बोन टू मसल, ठीक है, समझ में आया। Tendons connect muscles to bones and are another type of connective tissue. हमने यहां पर दो तरीके के connective tissue के बारे में पढ़ा, एक है लिगामेंट जो कि बोन को बोन से कनेक्ट करता है, दूसरा है टेंडन जो बोन को किसी एक मसल से कनेक्ट करता है, ठीक है। टेंडन्स भी हमारा एक connective tissue का ही टाइप है। अब टेंडन्स के बारे में देखो, यहां पर एक लाइन बताई गई है कि टेंडन्स आर फाइब्रस Tissue. जो टेंडन्स होते हैं ना वो फाइब्रस Tissue होते हैं। फाइब्रस Tissue का मतलब वो बहुत सारे पतले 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 थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर का बंडल होता है, ठीक है। आप बगल में फिगर देख पा रहे हो, दे आर टेंडन्स, ये टेंडन्स हैं। आप देख रहे हो इनमें कितने छोटे छोटे धागे की तरह स्ट्रक्चर है, और जब यही थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर एक बंडल बना लेते हैं तो समझ जाना वो टेंडन है, ठीक है। Tendons are fibrous tissue with great strength. Tendons की मजबूती काफी तगड़ी होती है, टेंडन्स काफी मजबूत होते हैं और टेंडन्स जल्दी टूटते नहीं हैं, बट लिमिटेड फ्लेक्सिबिलिटी, लेकिन ये हमारे लिगामेंट की तरह उतना ज्यादा फ्लेक्सिबल नहीं होते, उतना ज्यादा इलास्टिक नहीं होते हैं। हम टेंडन्स को ज्यादा मोड़ नहीं सकते, फोल्ड नहीं कर सकते, ठीक है, समझ में आया। चलो अब एक और तरीके के connective tissue को पढ़ेंगे जिसका नाम है कार्टिलेज। हमने यहाँ पर तीन तरीके के connective tissue पढ़े, एक तो लिगामेंट, दूसरा टेंडन्स और तीसरा अब हम पढ़ने वाले हैं कार्टिलेज, ठीक है। लिगामेंट मैंने बताया कि बोन टू बोन को कनेक्ट करता है, टेंडन्स मैंने बताया कि बोन टू मसल्स को कनेक्ट करता है। आप कार्टिलेज पढ़ते हैं, कार्टिलेज किस काम में आता है, ठीक है। Another type of connective tissue जिसका नाम है cartilage has widely spaced cells. अब जो कार्टिलेज होते हैं ना, ये जो Tissue है हमारा कार्टिलेज, उसके अंदर जो सेल्स पाए जाते हैं वो काफी दूर दूर होते हैं, वाइडली स्पेस्ड होते हैं, उनके बीच में काफी जगह होती है। The solid matrix is composed of proteins and sugars. अब इस कार्टिलेज Tissue के अंदर जो मैट्रिक्स पाया जाता है वो काफी हार्ड होता है, काफी सॉलिड होता है, और किन चीजों से मिलकर बना होता है? प्रोटीन से और शुगर से। याद रहेगा, कार्टिलेज जो हमारा एक तरीके का connective tissue है वो, वो किस चीज से मिलकर बना है? प्रोटीन से और शुगर से, ठीक है। कार्टिलेज का काम क्या होता है? Cartilage smoothens bone surfaces at joints and is also present in the nose, ear, trachea and larynx. आपको मैं फिगर दिखा देता हूं। This is cartilage. आप देख रहे हो कार्टिलेज क्या करता है, ये बोन को चिकनाई प्रदान करता है, स्मूथ बनाता है। आप, आप अपने हाथ को मूव कर पा रहे हो, वाई, क्यों? इसके पीछे का कारण क्या है? इसके पीछे का कारण कार्टिलेज ही है। जी हाँ, समझ लो कार्टिलेज क्या काम करता है ना, ये किसी एक बोन को जहां पर दूसरे बोन से जोड़ा जाता है ना, उसी ज्वाइंट पर ये कार्टिलेज क्या करता है, उन दोनों बोन्स को स्मूथनेस देता है, उन दोनों बोन्स को आसानी से मूव करने देता है। समझ में आया? कार्टिलेज हमारे बोन के ज्वाइंट्स के अलावा हमारे नोज यानी नाक, हमारे कान, ट्रैकिया, ट्रैकिया का मतलब आप बगल में फिगर देख पा रहे हो, जो हमारा लैरिनेक्स होता है, वॉइस बॉक्स जो होता है, जिसको हम एडम्स एप्पल कहते हैं, वहां से लेकर लंग्स तक ये जो पाइप दिख रही है इसी को हम ट्रैकिया कहते हैं। इस ट्रैकिया में भी आपको कार्टिलेज देखने को मिल जाएगा। लैरिनेक्स जो हमारा वॉइस बॉक्स होता है जहां से आवाज निकलती है, जिसको हम एडम्स एप्पल कहते हैं, यहां भी आपका कार्टिलेज पाया जाता है, ठीक है। तो कहां कहां कार्टिलेज पाया जाता है? सबसे पहले जॉइंट्स ऑफ द बोन, हाँ, हड्डियों की जहां पर जोड़ होती है वहां पर कार्टिलेज हमें देखने को मिलता है, फिर नोज, ईयर, ट्रैकिया और लैरिनेक्स में, ठीक है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां पर बताई गई है, इसके बारे में सोचना जरूर। क्या कह रहा है? कह रहा है कि we can fold the cartilage of the ears. आप अपने ईयर्स को आराम से मोड़ सकते हो, ठीक है। ईयर्स के अंदर कार्टिलेज पाया जाता है और आप ईयर्स के कार्टिलेज को आराम से फोल्ड कर सकते हो, लेकिन बोन्स के अंदर जो कार्टिलेज पाया जाता है उसको आप मोड़ नहीं सकते हो। क्यों? क्योंकि भाई जो बोन का कार्टिलेज होता है वो काफी ज्यादा मजबूत होता है, काफी हार्ड होता है, लेकिन जो ईयर का कार्टिलेज होता है वो काफी सॉफ्ट होता है। समझ में आया? चलो अब आगे बात करते हैं एक और तरीके के connective tissue के बारे में, जिसको हम एरोलर connective tissue कहते हैं। आप इसे एरोलर भी कह सकते हो या लूज connective tissue भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? लूज connective tissue, ठीक है। काफी ढीला ढाला connective tissue होता है। It's found between the skin and muscles. अब ये जो आपका एरोलर connective tissue होता है ये कहाँ पाया जाता है? हमारा जो स्किन होता है, जो हमारा आउटर स्किन है और मसल्स, इन्हीं दोनों के बीच में हमारा एरोलर connective tissue पाया जाता है। इसके अलावा ब्लड वेसल्स, जो ब्लड को कैरी करने वाली पाइप होती है, उसके अगल बगल भी हमारा ये पाया जाता है। इसके अलावा नर्व्स, जो नसें होती हैं, इंसान की जो नसें होती हैं, उसके अगल बगल भी आपको एरोलर connective tissue देखने को मिल जाएगा। और इसके अलावा एक और जगह एरोलर connective tissue आपको देखने को मिलेगा, वो है बोन मैरो। बोन मैरो क्या होता है? हड्डियों के बीच में एकदम मिडिल में एक बहुत ही सॉफ्ट सा और स्पॉन्जी सा मटेरियल प्रेजेंट होता है जिसको हम बोन मैरो कहते हैं। ठीक है, तो बोन मैरो के अंदर भी आपको यही एरोलर connective tissue देखने को मिलेगा। ये काम क्या करता है? जैसे हमें तकिया, जैसे हमारे लिए तकिया होता है ना, तकिया क्या करता है? हमा-, हमारे सर को सपोर्ट करता है। बिल्कुल ऐसे ही एरोलर connective tissue क्या करते हैं, ये जहां जहां पाया जाता है उस ऑर्गन को सपोर्ट करने का काम करता है। ये देखो आगे लिखा है कि it fills the space inside the organs. ये जो एरोलर connective tissue होता है, ये किसी ऑर्गन के अंदर खाली जगह है तो उस खाली जगह को पहले भरता है, फिल करता है। और इसके अलावा हमारे इंटरनल बॉडी पार्ट्स, हमारे जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं जैसे लंग्स हो गया, इन सभी को सपोर्ट करने का काम करता है, इनके लिए तकिए का काम करता है। ठीक है, और एक और काम करता है कि भाई Tissues को भी रिपेयर करता है हमारा ये एरोलर connective tissue. तो यहां पर बताया गया है एरोलर connective tissue के बारे में। ये हमारा एक ऐसा connective tissue होता है जो स्किन और मसल्स के बीच में पाया जाता है। इसके अलावा blood vessels, nerves, bone marrow, इनमें भी आपको connective tissue देखने को मिलेगा। इनका काम क्या होता है, यहां से यहां तक पढ़ लो, इनका फंक्शन बताया गया है कि भाई ये हमारे ऑर्गन्स के बीच में अगर कोई स्पेस है, कोई खाली जगह है तो उसको भरते हैं, उसको फिल करते हैं। इसके अलावा हमारे इंटरनल ऑर्गन को भी सपोर्ट करते हैं ये एरोलर connective tissue. ठीक है, और Tissues को भी रिपेयर करते हैं। अलग-अलग Tissues अगर वियर हो जाते हैं, टीयर हो जाते हैं, टूट जाते हैं, तो उनको रिपेयर करने का काम किसका होता है? एरोलर connective tissue का। अब आगे एक और चीज बताई गई है कि भाई where are fats stored in our body. आपको पता है कि हमारे बॉडी में जो फैट होता है, जो मोटापा होता है, वो कहाँ पाया जाता है, कहाँ स्टोर किया जाता है? Fat storing adipose tissue is found below the skin and between the internal organs. आपने सिक्स पैक देखे हैं? आपके सिक्स पैक क्या है? सिक्स पैक हमारा एक फैट स्टोरिंग Tissue है। ठीक है, ये कहां पाया जाता है? ये हमारे स्किन और इंटरनल ऑर्गन्स के बीच में पाया जाता है। ठीक है, आप अपने सिक्स पैक देखो, छह पैक्स निकले हुए हैं ना, वो समझ लो वो फैट को स्टोर करते हैं। सिक्स पैक में क्या भरा हुआ होता है? ये फैट को स्टोर करके रखते हैं। इसलिए हमारा सिक्स पैक क्या है? एक तरीके का एडिपोज Tissue है। ठीक है, समझ में आया? तो भैया एडिपोज Tissue के बारे में हम पढ़ रहे हैं, ये एक और तरीके का connective tissue है। एडिपोज Tissue कहां पाया जाता है? स्किन और हमारे इंटरनल ऑर्गन्स के बीच में। The cells of this tissue are filled with fat globules. Storage of fat also lets it act as an insulator. कह रहा है कि भाई जो हमारे ये एडिपोज Tissue के सेल्स होते हैं ना, वो ज्यादातर फैट के ड्रॉपलेट्स से भरे होते हैं, वो बड़े-बड़े फैट के गुब्बारों से भरे होते हैं। आप देखो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ एडिपोज Tissue, ये जो बी वाला फिगर दिख रहा है that is adipose Tissue. आप देख रहे हो इस Tissue के जो सेल्स हैं वो बड़े-बड़े फैट के ड्रॉपलेट्स से भरे हुए हैं, फिल्ड हैं, ठीक है। अब भाई इस एडिपोज Tissue के अंदर ये फैट के ड्रॉपलेट्स पाए जाते हैं, इस वजह से ये इंसुलेटर का काम भी करता है। आपको मैं बता दूं कि जो फैट के मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट होते हैं। क्या होते हैं? Bad conductor of heat. अब इस एडिपोज Tissue के अंदर फैट मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं और इसी वजह से ये जो एडिपोज Tissue होता है वो इंसुलेटर का काम भी करता है। ये देखो, storage of fats also lets it act as an insulator. अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि भाई why adipose tissue act as an insulator, तो आपका आंसर क्या होगा? Adipose tissue act as an insulator due to the present, due to the presence of fat molecules. ठीक है, आपके शरीर में जहां कहीं भी फैट के मॉलिक्यूल्स पाए जाएंगे समझ जाना वो बैड कंडक्टर ऑफ हीट है, ठीक है, और वो इंसुलेटर का काम करेगा। So this is all about the connective tissue. Now we will move to the third type of the tissue and that is muscular tissue. Topic number 6.3.3, और इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि भाई हम इंसानों के अंदर जो मसल्स पाए जाते हैं वो किस Tissue से मिलकर बनते हैं। ठीक है, let's get started. Muscular tissue consist of elongated cells. अभी जो तीसरे तरीके का Tissue है ना, जिसको muscular tissue कहते हैं, muscular tissue जिन सेल्स से मिलकर बना हुआ है, ये सेल्स काफी लंबे लंबे होते हैं, काफी इलोंगेटेड होते हैं। अब इन सेल्स के लंबाई की वजह से ना हम इन मसल सेल्स को मसल फाइबर्स भी कह सकते हैं। फाइबर किस चीज को नाम देते हैं? जो चीज थ्रेड की तरह दिखती हो उसको हम फाइबर कहते हैं। तो भैया ये जो muscular tissue है ना, इसके सेल्स काफी लंबे लंबे होते हैं। मैं अभी आपको ये देखो बगल में फिगर दिख रहा होगा, ये मसल सेल्स हैं। मसल सेल्स आप देख पा रहे हो कितने लंबे हैं, इसलिए हम इन मसल सेल्स को क्या कह सकते हैं, हम इनको मसल फाइबर्स भी कह सकते हैं। This tissue is responsible for movement in our body. ये जो muscular tissue होता है ये हमारी बॉडी के अलग-अलग हिस्सों को मूव कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। हम अपने पैर हाथ चला पाते हैं, क्यों चला पाते हैं? muscular tissue की वजह से। ठीक है, ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से muscular tissue हमें मूवमेंट में मदद करते हैं? कुछ तो होता होगा ना, बिल्कुल होता है। देखो, muscles contain special protein called contractile protein. भैया मसल सेल्स के अंदर ना एक, एक, एक बहुत ही अजीब, एक बहुत ही स्पेशल तरीके का प्रोटीन पाया जाता है जिसको हम कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कहते हैं। ये प्रोटीन कहां पाया जाता है? ये मसल सेल्स का जो साइटोप्लाज्म होता है, आपको पता है भाई हर सेल में एक साइटोप्लाज्म होता ही होता है।
इसी साइटोप्लाज्म से चिपके हुए होते हैं ये कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन। और क्या काम करते हैं ये? ये मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, मतलब मसल्स को टाइट करते हैं और फिर लूज करते हैं। मसल्स को टाइट करते हैं, लूज करते हैं, टाइट करते हैं, लूज करते हैं, जिसकी वजह से हम अपने पैर, हाथ, हम अपने बॉडी के अलग-अलग हिस्सों को मूव करा पाते हैं। ठीक है, चलो आगे देखो। ये देखो, ये जो आपको फिगर दिख रहा है ना, ये सभी अलग-अलग तरीके के मसल सेल्स हैं। पहला वाला हमारा, अ, क्या है? स्ट्रिएटेड मसल है। स्ट्रिएटेड मसल किसे कहते हैं अभी हम पढ़ेंगे, स्मूथ मसल किसे कहते हैं, ये सब मैं अभी आपको बताता हूं, बस फिगर देख लो। ये अलग-अलग तरीके के मसल सेल्स हैं, देख रहे हो आप कितने लंबे लंबे मसल सेल्स हैं, इसी वजह से हम इनको मसल फाइबर्स कहते हैं। Got it. चलो आगे यहां पर लिख रहा है कि भाई we can move some muscles by conscious wills. कह रहा है कि हमारे शरीर में कुछ तो ऐसे मसल्स हैं जिनको जब हम चाहें तब हम मूव करा सकते हैं, जैसे कि जो हमारे लिम्स यानी जो हमारे हाथ और पैर में मसल्स मौजूद होते हैं, जो हमारे हाथ में पैर में जो मसल्स पाए जाते हैं, ऐसे मसल्स को जब हम चाहें तब मूव करा सकते हैं और जब हम चाहें तब रोक सकते हैं। अरे भाई तुम अपने हाथ को जब चाहोगे तभी तो मूव करा सकते हो ना, ऐसा थोड़ी है कि आपका हाथ ऑटोमेटिक जब चाहे तब मूव करने लगता है, नहीं ना। तो भाई ऐसे मसल्स जो हमारी इच्छा के अनुसार, हमारे विल के अनुसार चलें, ऐसे मसल्स को हम वॉलेंटरी मसल्स कहते हैं। वॉलेंटरी मसल्स क्या होते हैं? सिंपल से ऐसे मसल्स जो हमारे विल, हमारे जब हम चाहें तब चलें, जब हम चाहें तब रुकें, ऐसे मसल्स को हम वॉलेंटरी मसल्स कहते हैं। Got it? These muscles are also called skeletal muscle. जी हाँ, वॉलेंटरी मसल्स को एक हम और नाम दे सकते हैं स्केलेटल मसल्स। स्केलेटल का मतलब क्या होता है? बोन होता है, ठीक है। तो याद रखना हम वॉलेंटरी मसल्स को स्केलेटल मसल्स भी कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई ज्यादातर जितने भी वॉलेंटरी मसल्स होते हैं ना, वो हमारे बोन्स से अटैच होते हैं, ठीक है। ये देखो लिखा गया है कि skeletal muscles as they are mostly attached, attached to what? Attached to the bones and help in the movement of the body. हम वॉलेंटरी मसल्स को स्केलेटल मसल भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि भाई ये हमारे बोन्स से अटैच होते हैं और हमारी बॉडी को मूव करने में मदद करते हैं। अगर तुम इन, अ, वॉलेंटरी मसल्स को माइक्रोस्कोप के अंदर रखकर देखोगे ना, तो तुम्हें क्या दिखेगा? These muscles show alternate light and dark bands और स्ट्रिएशंस when stained appropriately. ये देखो, ये है हमारा स्ट्रिएटेड मसल सेल्स, जो मैं, जिसके बारे में यहां पर हम बात करेंगे अभी। इस फिगर को ध्यान से देखना, यहां पर क्या कह रहा है कि भाई ये जो वॉलेंट्री मसल्स होते हैं, ये वॉलेंट्री मसल ही है, ये जो ऊपर वाला आपको दिख रहा है ये वॉलेंट्री मसल्स ही है, ठीक है। कह रहा है कि भाई जो वॉलेंट्री मसल्स होते हैं, अगर हम इनको माइक्रोस्कोप में रखकर देखें तो वो कुछ ऐसे दिखते हैं, जैसे यहाँ फिगर में दिखाया गया है। ये माइक्रोस्कोप के अंदर बिल्कुल ऐसे दिखते हैं और इनके अंदर डार्क और लाइट बैंड्स होते हैं। ये देख रहे हो, ये जो बैंड देख रहे हो आप, ये light and dark band, light and dark band, ये देखो अलग-अलग बैंड है ना, इनका कुछ, कुछ तो डार्क बैंड होते हैं और कुछ तो लाइट बैंड होते हैं। इन बैंड्स को हम स्ट्रिएशंस भी कहते हैं, ठीक है, स्ट्रिएशंस कहते हैं। As a result they are also called Striated muscles. अभी भाई अभी जो वॉलंटरी मसल्स होते हैं उनके अंदर ये बैंड जिसको हम स्ट्रिएशन कहते हैं, ये बैंड प्रेजेंट होते हैं, इसलिए हम वॉलंटरी मसल को स्केलेटल मसल भी बोल सकते हैं और स्ट्रिएटेड मसल भी बोल सकते हैं। The cells of this tissue are long, cylindrical, unbranched and multinucleate. मतलब ये जो वॉलंटरी मसल्स होते हैं जिनको हम स्ट्रिएटेड मसल्स भी कहते हैं, ये कैसे मसल्स होते हैं, इनका शेप एंड साइज कैसा होता है? ये सिलेंड्रिकल होते हैं। आप देख रहे हो ये सिलेंडर की शेप के हैं, ये सिलेंड्रिकल मसल्स होते हैं, अनब्रांच्ड मतलब इनमें ब्रांचेस नहीं होते हैं। जैसे नर्व Tissue आपने देखा होगा, नर्व Tissue में क्या होता है, नर्व Tissue हमारा कुछ ऐसा ही दिखता है, उनके अंदर क्या होता है, उनके अंदर ब्रांचेस बने होते हैं, लेकिन हमारे इस, इस स्ट्रिएटेड मसल सेल्स के अंदर ब्रांच नहीं होता और इनके अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस होते हैं। आप देख रहे हो एक न्यूक्लियस यहाँ है, एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, तो बहुत सारे न्यूक्लियस को हम मल्टी न्यूक्लियाइड कहते हैं। तो ये तो हो गया भैया हमारा वॉलेंट्री मसल्स। अब आगे बढ़ते हैं हम, the movement of food in alimentary canal और the contraction and relaxation of blood vessels are involuntary movement. अभी तक तो हमने वॉलेंट्री मूवमेंट देखे, मतलब कुछ ऐसे मूवमेंट्स जो हम चाहें तभी होगा। हम अपने पैर को हिलाना चाहें तभी हमारा पैर मूव करेगा, हम अपने हाथ को मूव करना चाहें तभी हमारा हाथ मूव होगा। लेकिन कुछ ऐसी भी चीजें जो ऑटोमेटिक हो जाती है, जैसे हम अपने, अ, माउथ में जैसे ही फूड को डालते हैं तो ये जो फूड होता है ये एलिमेंट्री कैनाल के थ्रू क्या होता है, पेट में चला जाता है। ठीक है, अब ये हमारा क्या हो गया, ये एक तरीके का इनवॉलेंट्री मूवमेंट है। हम चाहें या ना चाहें ये जो खाना है ये हमारे पेट में जाना ही जाना है, है कि नहीं। इसके अलावा जो ब्लड वेसल्स होते हैं, जो ब्लड को कैरी करने वाली पाइप होती है, ये जब ब्लड को ले जाती है ना तो ऑटोमेटिक टाइट और लूज होती है। जो ब्लड को कैरी करने वाली पाइप होती है, जब ये ब्लड को कैरी करती है ना तो ये ऑटोमेटिक कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होती है। ये भी एक तरीके का इनवॉलेंट्री मूवमेंट है। हम चाहें या ना चाहें ये ब्लड वेसल्स ब्लड को कैरी करेंगे ही करेंगे और टाइट और लूज ऑटोमेटिक होते रहेंगे। ठीक है, हम ऐसे मूवमेंट्स को ना तो स्टार्ट कर सकते हैं ना तो स्टॉप कर सकते हैं। मतलब हम, हम ऐसा नहीं है कि हम जब चाहें तभी ब्लड मूव होगा, हम जब चाहें तभी खाना मुंह में से पेट में जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो भाई ऐसे मूवमेंट्स को कंट्रोल करने वाला कौन सा मसल होता है, स्मूथ मसल, या जिसको हम इनवॉलेंट्री मसल भी कह सकते हैं। हमने देखा वॉलेंट्री मसल क्या काम करता है, जो हम चाहें वो। इनवॉलेंट्री मसल क्या काम करता है, जो हम ना चाहें तब भी होता रहेगा। ठीक है, जैसे ब्लड वेसल्स में से जब ब्लड जाता है तो ये एक तरीके का इनवॉलेंट्री मूवमेंट है। जब हम अपने, अ, खाने को मुंह में डालते हैं फिर खाना हमारा ऑटोमेटिक पेट में चला जाता है, ये भी हमारा एक इनवॉलेंट्री मूवमेंट है। ऐसे मूवमेंट्स को कौन कंट्रोल करता है, स्मूथ मसल्स, या इसको हम इनवॉलेंट्री मसल्स भी कह सकते हैं। They are also found in the iris of the eye, जो हमारी आंखों की पुतली होती है, जो काली काली पुतली होती है ना आंखों की, आप देखते हो कि कभी-कभी आप आंखों को मूव कराना चाहो या ना कराना चाहो, ये ऑटोमेटिक मूव करते रहते हैं। तो यहां भी आपका इनवॉलेंट्री मसल्स पाया जाता है। यूरेट्रस, यूरेट्रस पता है आपका जो पेशाब वाली नली होती है, जो यूरिन को निकालने वाली जो पाइप होती है, उसको हम यूरेट्रस कहते हैं। वहां भी आपको इनवॉलेंट्री मसल्स मिलेंगे। क्यों? क्योंकि भाई यूरिन हम चाहें या ना चाहें निकलेगा तो है ही, है कि नहीं है। In the bronchi of the lungs, जो लंग्स के अंदर आपने देखा होगा, बगल में फिगर भी देख लो, एकदम ब्रांचेस की तरह अलग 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 ब्रांचेस दिखते हैं ना, वो है हमारा ब्रोंकाई। वहां भी आपको इनवॉलेंट्री मसल्स दिखते हैं। तो भाई इनवॉलेंट्री का मतलब ही होता है जो हम ना चाहें तब भी होता रहेगा, ठीक है। ऐसे मूवमेंट्स को कौन कंट्रोल करता है? ऐसे मूवमेंट्स को इनवॉलेंट्री मसल्स कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो ये कहां कहां पाया जाता है? ये मैंने बताया एलिमेंट्री कैनाल में, ब्लड वेसल्स में, हमारी आंखों की जो पुतली होती है आइरिस ऑफ द आई उसमें, यूरेट्रस में, ब्रोंकाई ऑफ द लंग्स, इन सब में इनवॉलेंट्री मसल्स पाया जाता है, ठीक है। The cells are long with pointed ends and uninucleate. जो हमारे ये, ये जो हमारे इनवॉलेंट्री मसल के सेल्स होते हैं ना, ये काफी लंबे लंबे होते हैं। आप ये देख रहे हो ये फिगर, ये इनवॉलेंट्री मसल का फिगर है, ठीक है। ये काफी लंबे लंबे होते हैं और स्पिंडल शेप के होते हैं। स्पिंडल का मतलब क्या होता है? सुई। देख रहे हो इनका जो पॉइंट है वो काफी नुकीला है। तो ये जो हमारे इनवॉलेंट्री मसल्स होते हैं ये क्या होते हैं? ये लंबे होते हैं, पॉइंटेड एंड्स मतलब इनके जो किनारा होता है ये काफी नुकीला होता है और इनके अंदर केवल एक ही तरीके के सेल पाए जाते हैं, केवल एक ही न्यूक्लियस पाया जाता है। आप देख पा रहे होगे फिगर में, ये देखो यहां पर एक न्यूक्लियस, इस वाले में भी एक न्यूक्लियस, इसमें भी केवल एक न्यूक्लियस। तो मतलब हर एक इनवॉलेंट्री सेल में आपको केवल एक ही न्यूक्लियस मिलेगा। ये ऊपर वाले वॉलेंट्री सेल्स में हमने देखा बहुत सारे न्यूक्लियस थे, ठीक है। इनवॉलेंट्री में केवल एक ही न्यूक्लियस होता है। अब आपको यहां पर कह रहा है कि भाई हम जो स्मूथ मसल्स है इसको हम एक और नाम देते हैं अनस्ट्रिएटेड मसल्स। ऐसा क्यों कहते हैं हम इसको? हम ऊपर वाले को स्ट्रिएटेड मसल कहते हैं क्योंकि इनमें क्या लगा होता है? बैंड लगा होता है, इनमें पट्टियां लगी होती हैं। इनको स्मूथ मसल को हम अनस्ट्रिएटेड मसल क्यों कहते हैं? क्योंकि इनके अंदर पट्टियां नहीं होती हैं, इनके अंदर कोई भी बैंड नहीं होता है, ये काफी स्मूथ होते हैं। इस वजह से हम इनको अनस्ट्रिएटेड या स्मूथ मसल्स भी कह सकते हैं। तो ये देखो क्वेश्चन हमारा यहीं पर बनता है कि भाई why involuntary muscles are called unstriated muscle, क्यों कहते हैं? सिंपल सी चीज, because they do not have striations, इनके अंदर ये पट्टियां, ये बैंड नहीं लगी होती है। चलो आगे पढ़ते हैं कि the muscle of heart Show rhythmic contraction and relaxation throughout the life. अब आपका जो दिल है वो पूरी जिंदगी धड़कता रहता है, पूरी जिंदगी। आपने देखा होगा, आप अपने दिल पर हाथ रख के देखो आपका दिल कैसा धड़क रहा है, पहले फूल रहा है, पचक रहा है, फूल रहा है, पचक रहा है, टाइट हो रहा है, लूज हो रहा है, टाइट हो रहा है, लूज हो रहा है, है कि नहीं? तो भाई ये जो मसल्स होते हैं ये रिदमिक कंट्रैक्शन शो करते हैं। रिदमिक का मतलब ये एक रिदम में चलते रहते हैं, पूरी जिंदगी ये एक तरीके से धड़कते रहते हैं। अब इस तरीके के इनवॉलेंट्री मसल को हम कार्डियक मसल्स कहते हैं, ठीक है। ऐसे इनवॉलेंट्री मसल्स जो लगातार चलते रहें इनको हम कार्डियक मसल्स कहते हैं। कार्डियक का मतलब ही होता है रिलेटेड टू हार्ट, ठीक है। तो हार्ट में जो मसल्स पाया जाता है इसको हम कार्डियक मसल्स कहते हैं। Heart muscle cells are cylindrical, branched and uninucleate. अभी ये देखो, ये जो तीसरा फिगर आपको दिख रहा है, दिस इज कार्डियक मसल, ठीक है। कार्डियक मसल्स कैसे होते हैं, यहाँ पर साफ साफ लिखा है, कार्डियक मसल सिलेंड्रिकल होते हैं, मतलब इनका जो शेप होता है वो कुछ सिलेंडर की टाइप का होता है। ये आप देख रहे हो, they are cylindrical, cylindrical cells, branched, इनके कई सारे ब्रांचेस भी होते हैं। आप देख रहे हो एक ब्रांच, ये दूसरा ब्रांच इसमें आ गया है, तो ये ब्रांच्ड भी होते हैं। और इन, इन कार्डियक मसल्स में भी केवल एक ही न्यूक्लियस पाया जाता है। देखो पर कार्डियक मसल केवल एक ही न्यूक्लियस पाया जा रहा है। Is it clear? Yes, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं अपने last and next type of animal tissue के बारे में, जिसको हम nervous tissue कहते हैं। देखते हैं क्या होता है ये। All cell possesses the ability to respond to stimuli. वैसे तो हमारी बॉडी में जितनी भी सेल्स होते हैं उन सभी के पास ये क्षमता होती है, ये एबिलिटी होती है कि अगर हम उनको कोई मैसेज दें या हम उनको टच करें तो वो कुछ ना कुछ रिस्पॉन्ड जरूर करेंगे। चाहे कोई भी सेल आपकी बॉडी में हो, अगर आप उसको टच करोगे ना तो वो कोई ना कोई एक्टिविटी जरूर करेगा। लेकिन जो हमारे nervous tissue होते हैं, nervous tissue जिन सेल्स से मिलकर बनता है ना, ये सेल्स खास तौर पर इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि ये क्या कर सके, अगर इनको कोई सिग्नल दिया जाए। स्टिमुलेटेड का मतलब क्या होता है, अगर हम इनको कोई मैसेज दें, ठीक है, किसी तरीके का सिग्नल दें, या अगर हम इन्हें टच कर लें, तो ये क्या करते हैं, ये तुरंत उस मैसेज को ट्रांसमिट कर देते हैं, ट्रांसफर कर देते हैं हमारी बॉडी के किसी एक जगह से किसी दूसरी जगह पर। फॉर एग्जाम्पल, मान लो तुम्हें चोट लग गई, तो क्या होता है, जहां पर चोट लगती है वहां की जो नसें होती है वो तुम्हारे तुरंत ब्रेन को सिग्नल देती है। ब्रेन तब तुम्हें कहता है कि भाई रिएक्ट कर, तुम्हें चोट लगी है, तब तुम चिल्लाना स्टार्ट करते हो, ठीक है, got it. Within the body ये तो हो गया। चलो अभी nervous tissue से क्या-क्या मिलकर बना हुआ है, ब्रेन हो गया हमारा, स्पाइनल कॉर्ड जो बैकबोन के पास स्पाइनल कॉर्ड होता है, जो नसें होती हैं, ये सभी हमारी nervous tissue का ही एक हिस्सा है, ये सभी हमारे nervous tissue से ही मिलकर बनते हैं, ठीक है। The cells of this tissue are called nerve cells.
और न्यूरॉन। नर्व Tissues, ये जो nervous tissues होते हैं ये जिन सेल्स से मिलकर बनते हैं, आपको पता है यार कि कोई भी Tissue है वो सेल्स का गुच्छा होता है, वो सेल्स से मिलकर बनता है। तो कह रहा है कि जो nervous tissue है ये जिन सेल्स से मिलकर बने हैं इनको हम न्यूरॉन्स कह सकते हैं या नर्व सेल्स भी कह सकते हो। न्यूरॉन्स नाम याद रहेगा। What are neurons? तो आप कह सकते हो कि the cells of nervous tissue are called neurons. A neuron consists of a cell body with a nucleus and cytoplasm. अब ये जो नर्व सेल होता है वो किस चीज से मिलकर बना होता है? नर्व सेल हमारा न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म से मिलकर बना होता है। जैसे जो बाकी भी सेल्स होते हैं उनमें भी न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म पाया जाता है। सेम ऐसे ही जो न्यूरॉन्स होते हैं उनमें भी न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म पाया जाता है। इसके अलावा नर्व सेल्स में लंबे लंबे छोटे छोटे बाल, हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, इनको हम डेंड्राइट्स कहते हैं। मैं आपको बाद में दिखाता हूं। ये देखो फिगर देख लेते हैं पहले। आप देख रहे हो, आपको दिख रहा होगा कि यहां पर देख रहे हो ये छोटे छोटे हेयर लाइक, पतले पतले हेयर लाइक स्ट्रक्चर हैं, ठीक है। ये देखो न्यूक्लियस, ये हमारा साइटोप्लाज्म हो गया, और ये हमारा ये जो छोटा छोटा पतला पतला है ये हमारा हेयर लाइक स्ट्रक्चर है जिसको हम डेंड्राइट कहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का हमारा पूरा नर्व सेल होता है। नर्व सेल कैसा दिखता है, किन चीजों से मिलकर बना है, ये आप अब तक समझ चुके होंगे, ठीक है। यहां पर देखो साफ साफ लिखा है कि भाई जो हमारा नर्व सेल होता है वो न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म, इसके अलावा एक हेयर लाइक स्ट्रक्चर भी नर्व सेल में प्रेजेंट होता है। Usually each neuron has a single long part called the axon. सभी नर्व सेल के पास एक लंबा सा हिस्सा होता है। आप इसमें बताओ मेरे को कि इस नर्व सेल में कौन सा लंबा वाला हिस्सा है? ऑब्वियसली ये वाला हिस्सा। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम एक्सॉन कहते हैं, ठीक है। तो भाई हमारे नर्व सेल में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, ये लॉन्ग पार्ट जो दिख रहा है ये एक्सॉन होता है, ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो है ये डेंड्राइट कहते हैं, ये जो नीचे है इसको नर्व की एंडिंग कहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके का हमारा कुछ नर्व सेल होता है। नर्व सेल का फिगर याद कर लो यार, क्योंकि ये आपके एग्जाम में चांसेस है कि आ जाए। नर्व सेल सिंपल होता है इसलिए टीचर्स दे देते हैं। और आगे कह रहा है कि ये जो नर्व सेल्स होते हैं इसमें एक लंबा सा हिस्सा होता है जिसको हम एक्सॉन कहते हैं, जो मैंने आपको दिखाया। और इसके अलावा काफी छोटे-छोटे और ब्रांच्ड पार्ट्स भी होते हैं जिनको हम डेंड्राइट्स कहते हैं। वो मैंने दिखाया था ना आपको, छोटे-छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर, उनको क्या कहते हैं हम? डेंड्राइट्स कहते हैं। An individual nerve cell may be up to a metre long. कह रहा है कि भाई जो न्यूरॉन्स होते हैं एक नर्व सेल एक मीटर लंबा हो सकता है। एक मीटर, समझ रहे हो, एक नर्व सेल काफी लंबा होता है, लगभग एक मीटर लंबा तक हो सकता है। जरूरी नहीं है कि सभी नर्व सेल्स एक मीटर लंबे हों, लेकिन कुछ कुछ होते हैं। Many nerve fibres bound together by connective tissue make up a नर्व। अब देखो ये हमारे जो नर्व्स होते हैं, हमारी जो नसें होती हैं, तुमने कभी सोचा है हमारी नसें, हमारी जो नर्व्स होती हैं वो किन चीजों से मिलकर बनी है? तो भाई नर्व फाइबर्स से मिलकर बनी है। नर्व फाइबर्स क्या होते हैं? जैसे, अ, फाइबर का मतलब मैं आपको बता दूं पतला धागा, ठीक है। तो इस नर्व को बनाने के लिए बहुत सारे नर्व फाइबर्स जो कि पतले पतले थ्रेड होते हैं, इनको आपस में जब बाइंड किया जाता है, इनको आपस में जब बांध दिया जाता है, बांधने का काम कौन करता है? Connective tissue, ठीक है। कौन सा connective tissue? ये एक अलग सा connective tissue है, इसका नाम ई से स्टार्ट होता है, एपिथेलियम नहीं है, ठीक है। आप एक बार सर्च करना कि, अ, which, uh, which connective tissue is use to hold nerves, ठीक है। तो कुछ ई से नाम याद आएगा, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं है, पता क्या याद नहीं आ रहा अभी, अभी इस टाइम नहीं याद आ रहा, ठीक है। चलो तो ये रहा हमारा न्यूरॉन का फिगर। अब आगे हम पढ़ते हैं कि nerve impulses allow us to move our muscles when we want to. अब कह रहा है कि भाई ये जो नर्व्स होते हैं ये क्या काम करते हैं, ये काम क्या करते हैं, जब हम चाहें तब हम अपने मसल्स को मूव करा सके, यही काम होता है इन नर्व्स का। नर्व्स क्या करती हैं, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने सोचा कि अब, अब हमें क्या करना है, अब हमें चलना है, तो नर्व्स क्या करती है, तुरंत सिग्नल देती है ब्रेन को कि भाई इसको चलना है। तो उसके बाद ब्रेन हमारे मसल्स को सिग्नल देता है कि चल भाई तेरा काम आ गया, तू चलना स्टार्ट कर दे, ठीक है। तो नर्व्स क्या काम करते हैं, ये सिग्नल इंपल्सेस भेजने का काम करती है। इंपल्सन का मतलब क्या होता है, सिग्नल भेजने का कि तुम्हें करना क्या है। और आगे कह रहा है कि the functional combination of nerve and muscle tissue is fundamental to most animals. कह रहा है कि भाई ज्यादातर जितने जानवर हैं वो जिंदा इसलिए हैं, वो अपना काम इसलिए कर पाते हैं क्योंकि उनका nervous tissue और उनका मसल Tissue दोनों मिलके काम करता है। Nervous tissue सिग्नल देता है कि तुझे क्या काम करना है और उसके बाद मसल Tissue वो अपना काम करता है, जैसा सिग्नल पाता है मसल Tissue वैसा काम करता है। तो ये दोनों मिलकर ज्यादातर जितने भी जानवर होते हैं, मतलब ज्यादातर क्या सभी जानवरों में यही दो चीजें मिलकर उस जानवर या उस इंसान के फंक्शन, उस इंसान के मूवमेंट में मदद करती है। This combination enables animals to move rapidly in response to stimuli. मैंने बताया ना कि नर्व्स जैसे ही सिग्नल मिलता है तुरंत मसल्स को सिग्नल देती हैं कि भाई तुझे तेज चलना है, तुझे धीरे चलना है। स्टिमुलाई मतलब मैसेज के रिस्पॉन्स में हमारा जो मसल होता है वो मूवमेंट करता है। So this is all about this animal tissue. I hope you have loved this chapter. कुछ क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन है कि भाई name the tissue responsible for movement in our body. तो इसका क्या आंसर होगा, that is muscle tissue. Muscle tissue हमारे बॉडी में मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल है। दूसरा कह रहा है कि what does a neuron look like, neuron किस तरह दिखता है। तो न्यूरॉन आप एक ऐसे कह सकते हो, a long part with a branched end और हैविंग न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म, तो कुछ ऐसा दिखता है हमारा न्यूरॉन। और उसके बाद थर्ड वाला क्वेश्चन है कि give three features of cardiac muscles. Cardiac muscle जो हमारा दिल का मसल है वो उसके फीचर्स क्या है, तो cardiac muscle show रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन, जो हमारा कार्डियक मसल होता है वो लगातार धड़कता रहता है। दो और ढूंढ लो तुम इंटरनेट से, मिल जाएगा तुम्हें। फोर्थ वाला क्या कह रहा है, what are the functions of areolar tissue. Areolar tissue के बारे में मैंने आपको बताया था, एरोलर Tissue एक तरीके का connective tissue होता है, ये एक तरीके का connective tissue होता है। ये क्या काम करता है, इसका फंक्शन क्या होता है, इसका काम होता है क्यूशनिंग देना। क्यूशनिंग, क्यूशनिंग का मतलब पता है, कुशन, कुशन का मतलब क्या होता है, तकिया। जो तकिया काम करता है ना, बिल्कुल वही काम करता है हमारा एरोलर Tissue. एरोलर Tissue बाकी ऑर्गन्स को सपोर्ट करने का काम करता है। तकिया क्या करता है, हमारे सर को सपोर्ट करता है, बिल्कुल ऐसे ही एरोलर Tissue हमारे ऑर्गन्स को सपोर्ट करता है। इसके अलावा ये Tissues को भी रिपेयर करने का काम करता है, Tissues को रिपेयर करने का भी काम हमारा एरोलर Tissue का होता है। तो these all are the four question जो Animal Tissues वाले चैप्टर से आपके लिए है। सो आई होप अच्छा लगा होगा वीडियो, ठीक है। कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब तो भाई बिना बताए बिना कहे कर दिया करो यार, क्योंकि काफी मेहनत लगती है वीडियो में, ठीक है। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक पढ़ो लिखो ऐश करो। जय।